तो जी ऐसा है, मीनिंग तो मैं आपको समझा देता हूँ, आज क्लास कंक्लूड कर देंगे आपकी ncert की पॉलिटिकल थ्योरी, ज्यादा लंबा खींचने की इसको जरूरत नहीं है। तो most probably will be completing these topics we were left with peace, citizenship and development, right? So development आप देख लेना, खुद से पढ़ लेना, will be covering up peace and citizenship, क्योंकि डेवलपमेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से तो आपको यहाँ भी कुछ नहीं मिलेगा, यहाँ भी कुछ नहीं मिलेगा। मतलब इन द सेंस के जितना इंपॉर्टेंट हमारे लिए इक्वालिटी था, फ्रीडम था, सोशल जस्टिस था, राइट का कॉन्सेप्ट था, उतना इंपॉर्टेंट आपके लिए इस स्टेज पे ये कॉन्सेप्ट नहीं होगा। एनीवे जब हम पॉलिटी पढ़ेंगे तब रिलेट करके चीजें बन जाएंगी आपकी, बट राइट now करेंगे जी आज बात। तो सभी को बात सुन रही है मेरी? पॉजिटिव सेकुलरिज्म भी समझा देता हूँ, पहले पीस पर चलते हैं, अ, मतलब पीस पर चलते हैं, उसके साथ साथ मैं आपको पॉजिटिव सेकुलरिज्म भी समझा देता हूँ, ठीक है। सभी को दिख रहा है स्क्रीन पे? है हर एक चैप्टर बुक में, ऐसा कुछ भी नहीं है जो बुक में नहीं है ncert में। दिख रहा है स्क्रीन पे? कोई डिफिकल्टी तो नहीं आ रही पढ़ने में? आ रही है तो बता दीजिए, मेरे साथ इंडेक्स शेयर करना है, let you know, ठीक है। ओके, एनीवे, सो पहले पॉजिटिव सेकुलरिज्म समझा देता हूं। हमने बात की थी सेकुलरिज्म के बारे में। सेकुलरिज्म में हमने क्या देखा था कि सेकुलरिज्म का मतलब is not something के जिसमें जो स्टेट है उसका रिलीजन नहीं होता है, ठीक है जी। इधर आ जाइए तीनों। तो सेकुलरिज्म का लंबा चौड़ा मतलब था, जिसमें से हमने एक मतलब ये समझा था कि सेकुलरिज्म का मीनिंग ये है कि स्टेट जो है वो इंटरवीन नहीं करता है किसी भी रिलीजन में। दूसरी चीज हमने ये देखी थी कि स्टेट जो है वो इक्वली इंटरवीन करता है, मतलब इक्वली इंटरफेयर करता है, ठीक है। अब इंडियन टाइप ऑफ सेकुलरिज्म में क्या था, उसमें ये था कि हम क्या मेंटेन करते हैं, प्रिंसिपल डिस्टेंस। अब इसका मतलब क्या है, सेकुलरिज्म में एक चीज कॉमन होती है कि जो स्टेट का धर्म से जो होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस होता है। लेकिन इंडियन कॉन्टेक्स्ट में पॉजिटिव सेकुलरिज्म में वो जो डिस्टेंस है कैसा हो जाता है, प्रिंसिपल्ड। मतलब it is based upon the certain principles, या फिर it is based upon certain sort of pre determined principle के इतना तो हमने गैप रखना है, कितना या कौन से प्रिंसिपल पे, कि अगर हमें रिफॉर्म करना पड़ता है धर्म को तो हम क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। कब कर सकते हैं, जब वो ह्यूमन राइट्स को क्या कर रहा हो, वायलेट कर रहा हो।
सो हर रिलीजन में इंटरवेंशन क्या है, अलाउड है for this particular aspect. Okay, okay, so you are saying in new it is not there, peace and development. So new book में कहाँ तक है? नई किताब है आपके पास? नई किताब है? देखो, you don't have peace and development, नहीं है तो कहाँ तक है? That's it, that's it, that's it. 9 and 10 is not there. तो मौजें लगी आपकी, इसको कर लेना, ठीक है, करना है। ओके, अगर है चाहे नहीं है तो पुरानी उठाओ तो उसको करो। सो एनीवे ब्रीफ रख रहे हैं पीस को। ऐसा होता है ना, देखो बात हम आज पीस की करेंगे, बीच में इतनी सारी चीजें आपको और पता लगनी है। पीस के साथ साथ कितनी सारी चीजें और जुड़ी होंगी जो आपको पता लगेंगी। सिटीजनशिप की बात करेंगे, कितनी सारी चीजें जो आपको और पता लगेंगी। डेवलपमेंट मैंने इसलिए आपको बोला कि आप खुद कर लीजिएगा उसको, सिर्फ गिव इट अ रीड। अब anyway we are going to talk about what, we are going to talk about the peace. अब पीस का मतलब क्या होता है ये बता दीजिए, what is the meaning of peace? बस ट्रांसलेशन, मेरे पास ट्रांसलेशन हर बार बोलता हूँ फिर ट्रांसलेशन लेके आ जाते हो, हैं जी?
हार्मनी।
कोई मेरे को ट्रांसलेट करके बताता है, कोई मेरे को सिनोनिम बताता है, मैंने तो मतलब पूछा है।
Inner satisfaction.
हाँ, किसकी?
Inner satisfaction.
That is peace. मेरे को लगा कंटेंटमेंट बोलते हैं इनर सेटिस्फेक्शन को। हाँ जी गाइस, क्या होता है peace? Okay, there should be no conflict between the communities, living with harmony, शांति। अच्छा, और ओके, और क्या होता है? Absence of violence. Okay, so peace को समझने के लिए the most important thing is आप किस चीज को समझें? वायलेंस को समझें, तभी पीस समझ आएगा ना। अगर आपको वायलेंस का मतलब नहीं पता तब तक आपको पीस समझ नहीं आएगा। वो बात अलग है कि काफी सारे थ्योरिस्ट क्या बोलते हैं कि अगर आपको एवर लास्टिंग पीस लेके आना है तो आपको किसका सहारा लेना पड़ेगा? वायलेंस का सहारा लेना पड़ेगा। इसके अलावा और भी बहुत ज्यादा फिलोसफर्स हैं जो क्या बोलते हैं कि बहुत ज्यादा एसेंशियल एलिमेंट सोसाइटी का क्या है? वायलेंस है। तो पीस को तो कई लोग प्रीच करते ही नहीं, कई लोग तो बोलते हैं वायलेंस नेसेसरी है। जैसे पैरेटो की बात करूं, पैरेटो की आ, एक फिलोसोफर है, पैरेटो भी स्कॉलर हैं, वो बात करते हैं पावर के संदर्भ में। So for him it is very much essential कि आपके पास आप like only violence can get you to your goals.
नीची की बात करें, नीचा भी बोलते हैं, नीची भी बोलते हैं उनको, सो वो भी किसके हक में बोलते हैं? वायलेंस के हक में वो बात करेंगे। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर हम गांधी जी की बात करेंगे तो गांधी जी किस चीज को प्रीच करते थे? गांधी जी प्रीच करते थे नॉन वायलेंस। किसको प्रीच करते थे? नॉन वायलेंस को। क्यों नॉन वायलेंस को प्रीच करते थे और नॉन वायलेंस का मतलब क्या था, ये आज हम बात करेंगे उसके बारे में, गांधी जी की नॉन वायलेंस के बारे में, ताकि हम समझ पाएंगे पीस का एवरलास्टिंग मतलब क्या है। जब मैंने बोला पीस तब समझ आएगा जब वायलेंस समझ आएगी। वायलेंस का मतलब क्या होता है?
State of unrest. State of unrest.
State of unrest, अच्छा, और कॉन्फ्लिक्ट, अच्छा, और देखो वायलेंस को अगर मैं बोलूं एक्स वाई जी कंट्रीज में लड़ाई हो रही है तो क्या हो रही है? वायलेंस हो रही है। मैं बोलूं दंगे हो रहे हैं तो क्या हो रहा है? वायलेंस हो रही है। लेकिन वायलेंस का ये सिर्फ और सिर्फ एक, अ, पर्सपेक्टिव है। वायलेंस का ये सिर्फ और सिर्फ एक पर्सपेक्टिव है। वायलेंस के अनेक पर्सपेक्टिव, जिसमें से अगला पर्सपेक्टिव हम जो वायलेंस का बात करेंगे दैट इज स्ट्रक्चरल वायलेंस। क्या बोला मैंने आपको? स्ट्रक्चरल वायलेंस। वायलेंस क्या है? जसमन आके मुझे थप्पड़ मार दे तो दिस इज वायलेंस, मैं इसको मार दूं तो this is violence, that's it. मैं कास्टिस्ट रिमार्क दे दूं किसी लड़के या लड़की के ऊपर, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं सेक्सिस्ट रिमार्क दे दूं किसी के ऊपर, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं पेट्रियार्कल स्ट्रक्चर को प्रमोट करूं, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं डॉरी को प्रमोट करूं, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं रेप को प्रमोट करूं, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं चाइल्ड लेबर को प्रमोट करूं, क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं गरीबों को दबाने की कोशिश करूं तो क्या वो वायलेंस नहीं है? मैं पावर का मिसयूज करूं तो क्या वो वायलेंस नहीं है? सो व्हाट इज वायलेंस? ये जितनी बातें मैंने आपके साथ की, ये स्ट्रक्चरल वायलेंस का एस्पेक्ट है। किसका एस्पेक्ट है? स्ट्रक्चरल वायलेंस का एस्पेक्ट, कि सोसाइटी में स्ट्रक्चरल वे में कैसे वायलेंस की जाती है, ये उसका हिस्सा है। समझ आई बात? तो अभी तक वायलेंस के पर्सपेक्टिव से आप सिर्फ इतना समझ आए थे, समझ पाए थे कि वायलेंस जो है, अ, बेसिकली लड़ाई करना एक दूसरे के साथ, दैट इज व्हाट इज वायलेंस। या फिर जहां पर हथोपाई हो जाए, मार पिटाई हो जाए, बॉम्ब चल जाए, गोलियां चल जाए, आप उसको वायलेंस मान रहे थे ना। बट ये भी तो वायलेंस की ही टाइप्स हैं, जिसको हम क्या बोल रहे हैं? Structural violence.
के स्ट्रक्चरल वे में उसको क्या कर रहे हैं, कैरी किया जा रहा है। अब पीस की बात कर रहे थे तो पीस भी इतनी आसानी से दुनिया को हासिल नहीं हुआ, एंड इवन आज भी पीस हम सस्टेन नहीं कर पाए हैं। अगर हमने पीस के गोल्स को अचीव कर लिया होता तो आज इंडिया पाकिस्तान के बीच में एनिमिटी ना होती, आज इंडिया चाइना के बीच में एनिमिटी ना होती, आज रशिया वायलेंट मींस के साथ यूक्रेन पे अटैक ना करता, आज इजराइल और हमास में क्या होता, पीस होता, ईरान पाकिस्तान पे अटैक ना करता, ईरान इजराइल पे अटैक ना करता, इजराइल उल्टा अटैक ना करता, सोमालिया में शांति मिलती, यमन में शांति मिलती, इराक कुवैत पे कब्जा ना करता और इराक पे अमेरिका कब्जा ना करता। पता है आपको ये सारी बातों के बारे में? नहीं पता? किसको नहीं पता? एयरलिफ्ट मूवी देखी है? है जी? नहीं देखी है? देखो कितनी सारी मूवीज अच्छी हैं जो आप देखते नहीं हो। एयरलिफ्ट में मूवी इसी के ऊपर बेस्ड है कि कैसे कुवैत को क्या किया गया था, एनेक्स किया गया बाय इराक। तो व्हाट हैपेंड नेक्स्ट?
Carpet bomb.
हाँ ठीक है, और उसके बाद इराक पे भी कब्जा किया किसने? अमेरिका ने। देखो अमेरिका तो क्या है, वर्ल्ड का हेजेमन है। क्या है हेजेमन? हेजेमन का मतलब होता है लीडर, हेजेमन का मतलब होता है चौधरी। ये जो जंग है दुनिया में ये हेजेमन बनने की है। जो जंग है दुनिया में क्या बनने की है? हेजेमन बनने की है। और अमेरिका की हेजेमनी को टक्कर कौन दे रहा है? चाइना। चाइना बनना चाह रहा है हेजेमन, अमेरिका भी बनना ऑलरेडी हेजेमन है, अमेरिका की हेजेमनी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो उस समय तो अमेरिका अपनी चरम सीमा पर था जब उसने इराक के ऊपर क्या किया, कब्जा किया या उस पर अटैक किया, तब उस समय अमेरिका क्या था, अपनी चरम सीमा पर था। As in Soviet Union disintegrate हो चुका था, हमें पता है कोल्ड वॉर चलती रही बिटवीन टू नेशंस। कौन कौन सी थी वो?
Russia and America.
एक साइड अमेरिका थी, दूसरी साइड सोवियत यूनियन थी। या फिर अगर मैं आइडियोलॉजीज की बात करूं तो एक तरफ कौन सी आइडियोलॉजी थी? मार्क्सिज्म की आइडियोलॉजी थी, दूसरी तरफ क्या थी? कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी थी। तो ये क्या कर रहे थे, एक दूसरे के साथ जंग कर रहे थे, लेकिन लिटरल जंग नहीं कर रहे थे, but they were on the verge of escalation of war. अब जब जब दुनिया में पीस डिस्टर्ब हुआ है वो सारे इंस्टेंसेस आपके दिमाग में होने चाहिए।
अगर हम ज्यादा पुरानी बात ना करें, तकरीबन सौ साल पीछे ही चले जाएं, चाहे कितना, सौ साल पीछे, तब हमें क्या नजर आता है कि वर्ल्ड में कब कब पीस डिस्टर्ब हुआ। तो वर्ल्ड वॉर वन में पीस डिस्टर्ब हुआ, वर्ल्ड वॉर टू में पीस डिस्टर्ब हुआ। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात नहीं कर रहे, वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। फिर कोल्ड वॉर के टाइम के दरमियान पीस डिस्टर्ब हुआ। फिर हमने देखा अफगानिस्तान की एनेक्सेशन में पीस डिस्टर्ब हुआ। फिर उसके बाद हम क्या देखते हैं बताइए, नाइन इलेवन देखा हमने, उसमें पीस डिस्टर्ब हुआ। कुवैती एनेक्सेशन में पीस डिस्टर्ब हुआ। इराक की एनेक्सेशन में पीस डिस्टर्ब हुआ। मिडिल ईस्ट क्राइसिस हुए तब पीस डिस्टर्ब हुआ। तो ये सारे इंस्टेंसेस आपके दिमाग में बैठे होने चाहिए कि दुनिया में कब कब पीस डिस्टर्ब हुआ, इंडिया में कब कब पीस डिस्टर्ब हुआ। क्यों? क्योंकि ये सारे इवेंट्स जो हैं, आप अब आपको सर आपको कैसे पता इवेंट्स के बारे में, हमें क्यों नहीं पता इन इवेंट्स के बारे में? जब आप पढ़ोगे इन इवेंट्स के बारे में ना, तो ऑटोमेटिकली आपकी सेंसिटाइजेशन हो जाएगी दिमाग की। कैसे पढ़ोगे? एक स्टोरी लाइन में पढ़ोगे, टुकड़ों में नहीं। क्या बोला मैंने? स्टोरी लाइन में। और वो कहां पढ़ोगे आप? इंटरनेशनल रिलेशन में पढ़ोगे और वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ोगे। ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। इंटरनेशनल रिलेशन आप में से किनका हो गया? तो आप सभी तो कंफर्टेबल हो गए जो चीजें मैं बोल रहा हूं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आ रही होगी आपको कि यार ये हमें नहीं पता। ठीक है, तो यहां तक बात आपको समझ आई। तो हम किस चार किस बारे में बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे कि वर्ल्ड में पीस कैसे आएगा, क्योंकि क्वेश्चन भी पीस के ऊपर ही है। किसके ऊपर है? पीस के ऊपर। फिर मैं आपको बता रहा था अमेरिका के बारे में कि अमेरिका ने किसकी एनेक्सेशन की, इराक की एनेक्सेशन की, और अमेरिका बोलता है कि उसके पास क्या है, weapons of mass destruction. You understand what is weapons of mass destruction? समझ लो न्यूक्लियर वेपन्स के जो मासेस को डिस्ट्रक्ट करने की एबिलिटी रखते हैं उन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। तो बेसिकली वहां पर वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन तो कोई मिला नहीं, तो फिर अमेरिका का क्या कारण था वहां पर जाने का? नो,
Get rid of Saddam Hussein.
हाँ, क्या करने के लिए?
Counterbalance Iran.
बेसिकली यूरोप को चैलेंज करने के लिए, यूरोप को समझाने के लिए कि रशिया की तरफ सोच के भी मुड़ने की कोशिश मत करना। America is the real boss. अगर कोई षड्यंत्र रचने की कोशिश करेगा तो उसका यही आलम कर दिया जाएगा। लेकिन अब उसको क्वेश्चन करने वाला कौन है? मैं तो आपको आगे भी आईआर की क्लास में भी बताया कि अगर वर्ल्ड का सबसे बड़ा गुंडा है तो वो कौन है? United States of America. But वो लेजिटिमेट गुंडा है। लेजिटिमेट गुंडा समझते हो? अब सपोज कीजिए कोई भी आपस में बच्चा कोई उठता है और आपको थप्पड़ मार देता है, would you bear that? No. मैं मार दूं, would you bear that? Maybe no, but अगर आप स्कूल में और मैं मार दूं, you will bear that. है कि नहीं? Why? Because legitimacy मैं एंजॉय करता हूं। That means you have given that right to me कि हाँ ठीक है, प्रोफेसर है, टीचर है, मास्टर जी हैं, मार दिया। समझ रहे हो? हमने भी खाई है, आपने भी खाई। पॉइंट समझ रहे हो मेरा कि नहीं समझ रहे हो? लेकिन आपने की तो वायलेंस मैंने भी की, तो वायलेंस आपके क्लासमेट ने भी, लेकिन उसकी बेयर नहीं ना करोगे। तो सेम बात है, अमेरिका क्या गेन करता है? लेजिटिमेसी गेन करता है। आप टैक्सेस किसको दे रहे हो? सरकार को। मैं मांगू आपसे टैक्सेस मुझे दोगे? क्यों? क्योंकि मैं लेजिटिमेसी गेन नहीं की हुई, सरकार ने लेजिटिमेसी गेन की हुई है। समझ गए ना बात? तो काम वो भी यही कर रहा है, इसी चीज से तो टेररिज्म चिढ़ता है। आई मीन, uh, जो फंडामेंटलिस्ट हैं इसी चीज से तो वो चिढ़ते हैं। देर ऑलवेज लाइक के ऐसी कौन सी चीज है जो इस कंट्री ने नहीं की। वो कहते हैं ऐसी कौन सी चीज है जो इस कंट्री ने नहीं की। ये कंट्री मिडिल ईस्ट में है, इसने उसको तबाह किया। ये वियतनाम में गया, वहां तबाही लेके आया। ये कोरिया में गया, वहां तबाही लेके आया। ये अफगानिस्तान में गया, वहां तबाही लेके आया। फिर इराक में जाता है, वहां तबाही लेके आता है। इसराइल के पीछे ये बैठा है। अरब कॉन्फ्लिक्ट जब होता है तो इसराइल को सपोर्ट ये करता है। You tell us कहां पर जाके इसने बदमाशी नहीं की। और अगर हम इसको चैलेंज करने की कोशिश करें तो हम क्या हो गए? आतंकवादी हो गए। ये उनका नैरेटिव है। आपने तो एक साइड ऑफ द स्टोरी सुनी है ना आज तक, क्या कि ये आतंकवादी और ये क्या है, लेजिटिमेट देश है। और सही कौन है? लेजिटिमेट देश। और गलत कौन है? आतंकवादी। ये एक साइड ऑफ द स्टोरी। दूसरी साइड ऑफ द स्टोरी क्या है जो मैंने आपको सुनाई है? तो सही कौन है? We don't know कौन सही है। और गलत कौन है? We don't know कौन गलत है। कंक्लूजन्स पर तो जल्दी आ ही नहीं सकते। लाइफ में observations are more important rather than conclusion. जैसा मैंने आपको बताया था, भगवान है पता नहीं, भगवान नहीं है पता नहीं। वाई टू से भगवान है या वाई टू से भगवान नहीं है? ऑब्जर्व कर रहे हैं सारा कुछ। Life is all about observation and not conclusions. ये इंसान बुरा है पता नहीं, ये इंसान अच्छा है पता नहीं। We are observing based on our experiences, we can not conclude anything. मैं आपके लिए अच्छा भी हो सकता हूं और मैं किसी के लिए बुरा भी हो सकता हूं। It is all about the relation, जिस कैपेसिटी में मैं क्या कर रहा हूं, बात कर रहा हूं। मे बी आपको, आप मुझे बहुत पसंद करते हो, but as a mentor, as a teacher, maybe मैं बहुत बुरा फ्रेंड हूं, मे बी मैं बहुत बुरा हस्बैंड हूं, मे बी मैं बहुत बुरा फादर हूं, हो सकता है कि नहीं? सो क्या मैं बुरा इंसान हो गया? पता नहीं। क्या मैं अच्छा हो गया? पता नहीं।
से थ्योरीज है जो मैं कल आपके साथ बात कर रहा था ना, क्या पोस्ट मॉडर्निज्म की थ्योरीज के बारे में। तो ये सारी थ्योरीज है आगे, खैर आपको वहां तक जाने की जरूरत नहीं है, पर मैं आपको आपकी सोच खोलने की कोशिश कर रहा था, because ये सारी चीजें आपको काम आएंगी आपकी प्रिपरेशन के दरमियान। Is that clear all of you? तो मैं आपके साथ स्ट्रक्चरल वायलेंस की बात कर रहा था, मैंने आपके साथ कोल्ड वॉर पीरियड की बात की। कोल्ड वॉर पीरियड क्या था? जब सोवियत यूनियन और अमेरिका आपस में क्या कर रहे थे, लड़ रहे थे। उस समय देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ था, सेकंड वर्ल्ड वॉर होके हटी थी। सेकंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका ने जापान के ऊपर दो एटम बम फेंके थे। तो आपको क्या लगता है जापान को हराने के लिए अमेरिका को एटम बम चाहिए थे? जापान को हराने के लिए अमेरिका को न्यूक्लियर बॉम्ब्स का इस्तेमाल करने की जरूरत थी नहीं? फिर अमेरिका ने क्यों कही? सोवियत यूनियन को बताने के लिए क्या कि कोशिश ना करी आने की, बस कर जा, खत्म कर दे बात यहीं। और उसी के बाद वॉर एंड हुई थी। और आज जापान और अमेरिका कितने क्लोज अलाइज हैं, डू यू नो दिस? आज मिलके पैसिफिक ओशन में किसको चैलेंज करते हैं? चाइना की हेजेमनी को चैलेंज करते हैं, चाइना के राइज को चैलेंज करते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेस करते हैं, ग्रुपिंग्स बनाते हैं। जापान ने कसम खा ली थी क्या कि मैं अपनी भाई मिलिट्री नहीं रखूंगा। एक लाख बीस हजार बंदा मर गया था ऑन द स्पॉट। कितना? एक लाख बीस हजार। कितने उसके बाद मरे जब एटम बम गिरा? कितने उसके बाद विकलांग पैदा हुए? इतनी बड़ी ट्रेजेडी हुई उस कंट्री के साथ जिसके दो शहरों के ऊपर एटम बम गिराया गया था। आप इमेजिन कर सकते हो अगर इंडिया के ऊपर एटम बम से हमला कर दिया जाए पाकिस्तान और चाइना के द्वारा, हमारा अस्तित्व क्या रह जाएगा? समझते हो कि नहीं? कैपेसिटीज होती है हमेशा। न्यूक्लियर बम का इस्तेमाल कहां से किया जा सकता है? एयर से भी किया जा सकता है, लैंड से भी किया जा सकता है और सी से भी किया जा सकता है। तो न्यूक्लियर सबमरीन्स आपने सुना होगा, तो न्यूक्लियर सबमरीन्स क्या होते हैं? यही तो सबमरीन्स होते हैं जो न्यूक्लियर मिसाइल्स क्या कर सकते हैं, उससे हमला कर सकते हैं। इसको बोलते हैं न्यूक्लियर ट्रायड। तो बात हम पीस एंड वायलेंस की कर रहे हैं, तो मैं ये सारी चीजें आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियर ट्रायड, मतलब तीन ट्रायड। तीन कहां से बताया मैंने आपको? वाटर, लैंड और एयर से। हर एक कंट्री में सेकंड स्ट्राइक कैपेसिटी होनी जरूरी है। इंडिया का क्या न्यूक्लियर प्रिंसिपल है? नो फर्स्ट यूज। क्या है? नो फर्स्ट यूज, मतलब समझते हो इसका कि हम कभी भी किसी के ऊपर पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे इस न्यूक्लियर बम का। हमारे ऊपर हो जाएगा फिर हम करेंगे, लेकिन अगर आपके ऊपर हमला हो गया तो आप सस्टेन भी तो कर पाओ उस हमले का, तभी कर पाओगे। मैं बोलूं मैं गोली तब चलाऊंगा जब मेरे ऊपर कोई गोली चलाएगा, तो मेरे ऊपर किसने गोली चला दी और मैं मर गया तो क्या रेलेवेंस रह गया? इसीलिए सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी, कैपेसिटी बहुत जरूरी होती है।
अब आप कहोगे सर आप न्यूक्लियर के बारे में क्यों बता रहे हो? मैं न्यूक्लियर के बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जो जंग थी कोल्ड वॉर की, वो इसी डर में बीतती गई कि अब न्यूक्लियर अटैक हुआ, अब न्यूक्लियर अटैक हुआ। किसने किस पे करना था? सोवियत यूनियन ने अमेरिका पे, अमेरिका ने सोवियत यूनियन पे। उसी में से एक पॉपुलर इवेंट है जिसको हम क्या बोलते हैं? क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। क्या बोलते हैं? Cuban missile crisis. जब क्यूबा में सोवियत यूनियन ने अपनी न्यूक्लियर मिसाइल्स रख दी थी और अमेरिका को पता ही नहीं चला था, उसको तब पता चला जब उसके एयरप्लेन, स्पाइंग एयरप्लेन्स वहां से निकले और उन्होंने देखा वो भाई ये क्या हो गया। तो इतनी दहशत का माहौल बन गया था और उसने थ्रेटन किया था किसको? क्यूबा को भी, और उसने रशिया को भी, I mean Soviet union को भी बोला था कि ये काम मत करी, बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो काफी देर ये चीज चलती रही और इतनी ज्यादा टेंशन हो चुकी थी वर्ल्ड में, क्योंकि अगर ये न्यूक्लियर वेपन्स चल जाते तो शायद वर्ल्ड वॉर दोबारा लग जाती। और कई बार तो बोला जाता है कि दोनों देश आपस में क्यों नहीं लड़े, उसका मेन कारण है न्यूक्लियर वेपन का एग्जिस्ट करना, because this is mutually assured destruction, जिसको हम क्या बोलते हैं? MAD, M A D, mutually assured destructions. जंग में अगर कोई देश जीत जाता है तो वो जीत के भी हार जाता है। आपकी सिंबॉलिक विक्ट्री जरूर हो जाती है, बट आपकी इकोनॉमी की हार होती है, आपके लोगों की हार होती है। समझ रहे हो कि नहीं? ह्यूमन लाइफ का लॉस होता है। तो जंग कभी भी किसी को बेनिफिट नहीं करके जाती। आप कहोगे फिर भी जंग क्यों होती है? वो इसलिए होती है क्योंकि आर्म्स लॉबी है। क्या है? Arms lobby. अगर मैं आपको इस पे पढ़ाना बंद कर दूंगा तो इसकी यूटिलिटी रह जाएगी। तो जो फैक्ट्रीज ये पैनल बना रही हैं या ये जो पेन बना रही हैं तो बनाएंगी इसको।
No sir.
तो अगर जंग ही नहीं होगी तो वेपन मेकिंग कंपनीज वेपन्स बनाएंगी? नहीं बनाएंगे ना। डिफेंस इक्विपमेंट्स बनेंगे? नहीं बनेंगे। इतने सोफिस्टिकेटेड डिफेंस इक्विपमेंट्स कभी सोच के देखना यार, आप कभी सोच के देखना। आप में से कोई एडमायर कर रहा है, आप क्या कह रहे हो, आपको क्या बनना है? आईएएस ऑफिसर या आईपीएस ऑफिसर या पीसीएस ऑफिसर बनना है, राइट? यही करना ना, इतनी की सोच है ना आपकी, करेक्ट? और इसी को आप क्या समझते हो कि ये बहुत मुश्किल काम है यार, क्रैक करना कितना मुश्किल एग्जाम है। लेकिन कभी सोच के देखा है जो डिफेंस इक्विपमेंट्स बनाती है कंपनीज, वो क्या सोच लेके डिफेंस इक्विपमेंट्स बनाती हैं, कितने सोफिस्टिकेटेड वेपन्स बनते हैं, कभी सोच के देखा आपने? सबमरीन्स बन रहे हैं भाई, सबमरीन्स, न्यूक्लियर सबमरीन्स बन रहे हैं, फाइटर जेट्स बन रहे हैं, कितनी सुपरसोनिक स्पीड पर चलते हैं।
रशिया, आई मीन इजराइल के पास टेक्नोलॉजी है। कैसी टेक्नोलॉजी है कि मिसाइल्स अगर उसके ऊपर आ रही हैं, वो तो घिरा हुआ दुश्मनों से हर समय। एक तरफ कौन है? पैलेस्टीन है। दूसरी तरफ कौन है? ईरान है। बाकी भी तो दुश्मन ही है उसके सारे, कोई सिंपथाइजर थोड़ी है। वो बात अलग है कि आपस में उनको मिलकर रहना पड़ रहा है, अकॉर्ड साइन किए हुए हैं कि चलो पीस रहना चाहिए वहां पर, बट देखो कैसे हमले होते हैं। ये कभी हमास पे कर रहा है, हमास इस पे कर रहे हैं, उधर एक और ग्रुप है टेररिस्ट ग्रुप, कौन सा, क्या नाम है? हौतीस, हिजबुल्लाह, इधर क्या है? ईरान। देख रहे हो कैसे लड़ रहे हैं आपस में, और कैसे लड़... अब ईरान ने आपको पता है कितनी स्ट्राइक की उसके ऊपर?
Three hundred
300 मिसाइल से ज्यादा मिसाइल्स डाली, और उसके पास अभी भी पीछे कितनी मिसाइल्स हैं?
three thousand.
2700 मिसाइल और हैं, टोटल 3000 मिसाइल हैं उसके ऊपर। वो ऐसे ठा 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 हमला करने की क्या रखता है? कैपेसिटी रखता है। उसने किया, लेकिन फिर क्या लोग मर गए इसराइल में? मिसाइल चलाई उसने, लोग मरे नहीं।
No.
99%, 99% of the missiles were destroyed in the air itself. क्योंकि इसराइल को भी तो पता है, उसके पास भी टेक्नोलॉजी है। वो टेक्नोलॉजी क्या करती है? आइडेंटिफाई करती है इन वेपन्स को और डिस्ट्रॉय करती है इनको हवा में। रॉकेट्स डिस्ट्रॉय करने की भी कैपेसिटी रखती है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स को भी डिस्ट्रॉय करने की कैपेसिटी रखती है, और मिसाइल्स को भी डिस्ट्रॉय करने की कैपेसिटी रखती है। और लेकिन वो बहुत महंगी टेक्नोलॉजी है, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव। समझ आई यहां तक बात? तो मैं आपको बता रहा था कि आपको तो ये काम मुश्किल लग रहे हैं करने वाले, तो लोग देख लो क्या क्या कर रहे हैं। सोच होती है। इसलिए मैं बोलता हूं कि जो आईएएस या आईपीएस करते हैं वो कौन होते हैं? ऑर्डिनरी मैन, बिल्कुल आम बंदे होते हैं। जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी होते हैं वो आईएएस थोड़ी करते हैं, वो आईपीएस थोड़ी करते हैं। वो क्या करते हैं? वो बहुत बड़ा करते हैं, कुछ बहुत बड़ा करते हैं। और वर्ल्ड में सच्चाई सिर्फ एक ही है, वो है कैपिटलिज्म। क्या है? Capitalism. That means money, that means profit making. क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो किसको कंट्रोल करता है? हर एक चीज को कंट्रोल करता है। आप पॉलिटिक्स को कंट्रोल कर सकते हो, आप लीडर्स को कंट्रोल कर सकते हो, आप एजुकेशन को कंट्रोल कर सकते हो, आप हेल्थ को कंट्रोल कर सकते हो। आई मीन सेक्टर्स की बात करूं, अपनी हेल्थ को मेंटेन करना पैसों से ही चलो एनीवे होती है सारी चीज। आप you name it, you control it, only if you have money. But how do you gain money? Money gain करने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख रुपया महीने की इनकम हो जाए। This is not money guys, this is not money, this is not capitalism. Capitalism is something जो आपको हजारों करोड़ों रुपए के हिसाब से प्रॉफिट जनरेट करके दे, एक ऐसा सिस्टम, कोई ऐसी चीज बना देना कि जिसके बिना सरे ही ना दुनिया का। जैसे कोविड की वैक्सीनेशन आई, यहां कौन सी चली थी? कोवैक्सिन और कोविशील्ड। अब एक इंडिया की कंपनी जिसने पिविटल रोल प्ले किया वैक्सीनेशन में, वो कौन सी थी?
Very good. Serum Institute, Serum Institute ने बहुत पिविटल रोल प्ले किया। जितनी भी वैक्सीनेशन है, जब आपको कुत्ता काटता है तो आप क्या लगवाते हो? रैबी प्योर लगवाते हो, सीरम की है वो, वैक्सीनेशन में ही चलती जाती है company. So that's what I am trying to tell you के आईएएस का एग्जाम तो एक बहुत नॉर्मल एग्जाम है और नॉर्मल बच्चे ही करते हैं, तो don't never consider yourself clear करने के बाद भी हमने पता नहीं क्या एग्जाम क्रैक कर लिया या हम बहुत ज्यादा टैलेंटेड है। टैलेंटेड लोग तो ये एग्जाम क्लियर नहीं करते, वो क्या करते हैं, ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करते हैं, ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करते हैं, वो होते हैं टैलेंटेड। ओके, तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप टैलेंटेड नहीं हो, all I am trying to tell you, I think आप समझ गए मैं क्या करूं, ठीक है, ठीक है, नाइस, ठीक है। तो हम क्या बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे पीस की, जिसमें मैंने आपको स्ट्रक्चरल वायलेंस के बारे में समझाया। फिर मैंने आपके साथ गांधी जी के बारे में डिस्कशन की। गांधी जी अब क्या कह रहे थे, गांधी जी बात कर रहे थे नॉन वायलेंस के बारे में। लेकिन आपने हमेशा सुना होगा मजबूरी का नाम, हाँ, महात्मा गांधी, सुना है? नहीं सुना? ऐसा बोला जाता। ये क्यों बोला जाता? एक तरफ बोला जाता है मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, दूसरी तरफ बोला जाता है मजबूती का नाम Mahatma Gandhi. What is the difference and why is it refer to that? बताइए ऑनलाइन, क्या बता सकते हो मुझे? देखो मैं फिर आपको बता रहा हूं, जो मैं आपकी क्लासेस ले रहा हूं ना, these are very general classes. Syllabus के पर्सपेक्टिव से इसकी अंडरस्टैंडिंग होना आपके लिए जरूरी है, क्योंकि आगे की कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग आपको तब होगी जब आप इन चीजों को समझ जाओगे, ठीक है। अगर आप बात करो कि इसमें से क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे, सर्टेन चीज नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको करवाऊं पॉलिटी में प्रेम्बल, मैं आपको करवाऊं फंडामेंटल राइट्स, मैं करवाऊं बेसिक स्ट्रक्चर, मैं करवाऊं जुडिशरी, मैं करवाऊं डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, मैं करवाऊं फंडामेंटल ड्यूटीज। तो उसमें से पूछोगे सर क्वेश्चन, मैं बोलूंगा यार आने ही इसी में से हैं। मैं क्या बोलूंगा, आने ही इसी में से क्वेश्चंस हैं। लेकिन आप पूछोगे सर इसमें से क्वेश्चन, मैं कहूंगा may come may not come, but sir why are we reading this, very much essential for the comprehensive understanding of the advance modules. तो फिर आगे कैसे होती थी, आप खुद करते थे, आप खुद तो मुझे पता ही है कैसे ही करते होगे। It's basically मैं तो बोल दूंगा आपको पढ़ लो, घर से पढ़ लो, पर पढ़ना आना भी चाहिए ना। कैसे पढ़ा जाता है, पढ़ना भी एक आर्ट है, पढ़ना भी एक आर्ट है जिसके ऊपर तवज्जो नहीं दिया जाता। स्कूल में टीचर्स क्या कहते थे आप, बेटा मेहनत करो, पढ़ाई करो। जिसके नंबर नहीं आते थे वो क्या कहते थे, इसको और पढ़ने की जरूरत है। सारी उम्र यही सोचते सोचते लग गई कि ये पढ़ाई होती कैसे है, पढ़ना कैसे होता है, किसी ने सिखाई वो आर्ट पढ़ने की? तो कैसे सारे प्रिज्यूम कर लेते हैं कि हर एक स्टूडेंट को पता है कैसे पढ़ना है। मैं तो ये जानना चाहता हूं, हो सकता है ऐसे? कैसे पेरेंट्स भी प्रिज्यूम करते हैं, टीचर्स भी प्रिज्यूम करते हैं, अकेडमीज भी प्रिज्यूम करते हैं कि बच्चों को पढ़ना तो आता ही है। कैसे आता भाई, किसी ने तो सिखाया नहीं आज तक।
तो शुरुआत ही यहाँ से होती है। क्या कहाँ से? कि पढ़ना कैसे है, कैसे पढ़ा जाता है सही तरीके से। बिकॉज पढ़ना is one thing, retention is other thing. So हमने तो पढ़ना है रिटेन करने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए। हम नॉवल थोड़ी पढ़ रहे हैं। वैसे नॉवल पढ़ते हो तो उसकी स्टोरी याद रहती है। मूवी देखने जाते हो? देखिए कभी लाइफ में कभी किसी ने मूवी देखी है? है जी? जब मूवी देखने जाते हो, कौन सी मूवी देखी थी जो आपकी सभी की फेवरेट हो? जल्दी बताओ। कोई तो याद किसी की फेवरेट होगी जिसने टच किया होगा। है जी? योद्धा और आर आर आर, ओके, और वेरी नाइस, नाइस कनुप्रिया, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। है जी, जल्दी बताओ। हाँ, दैट्स राइट, चेंज हो गया था। ओके, भाग मिल्खा भाग। चलो मैं डी डी एल जे ले लेता हूँ। सभी ने देखी है? देखी है? दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, नहीं देखी? चलो फिर कौन सी देखी है? थ्री इडियट्स देखी है? चलो ये तो सभी ने देखी है ना, मैं अपने टाइम में चला गया था ना। तो थ्री इडियट्स जब देखने गए थे तब कॉपी पेन लेके बैठे थे कि ये डायलॉग के बाद ये आएगा, ये नोट कर लें, सीन के बाद ये सीन आएगा, ये नोट कर लें। ऐसा किया था आपने? बैठ के देखी थी ना, याद करने के पर्सपेक्टिव से देखी थी। तो आज अगर मैं स्टोरी पूछ लूं तो सुना पाओगे उसकी स्टोरी? आज अगर मूवी देख रहे होगे तो बता पाओगे इसके बाद ये सीन आएगा? बट जोर तो लगाया नहीं था याद करने के लिए, तो कैसे हो गया? शुरुआत ही पढ़ाई की यहाँ से हो जाती है कि कैसे पढ़ा जाता है। सो ncert को हमेशा इसी अंदाज में पढ़ा जाता है कि हम क्या ले रहे हैं, एक स्टोरी चलती आ रही है जिसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। समझे बात? तो इस पर ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा, तो धीरे धीरे और आगे जाके, अभी तो आपके साथ मेरी I think this is fourth class, sorry sixth class, right, this is sixth class, तो धीरे धीरे और समझते जाओगे। एनीवेज, तो महात्मा गांधी क्या कहते थे कि नॉन वायलेंस बहुत जरूरी। नॉन वायलेंस एक ऐसी चीज है जो पीस सस्टेन कर सकती है। And he used to say that eye for an eye will make the whole world blind. आंख के बदले आंख ली जाएगी तो सारी दुनिया क्या हो जाएगी? अंधी हो जाएगी। तो क्या हमारा मकसद सारी दुनिया को अंधा करना? दो गलत चीजें मिलके एक चीज सही नहीं बनाती। दो गलत चीजें मिलके एक चीज सही नहीं बनाती। You punched my face, I punched back, मैंने रेसिप्रोकेट किया आपको विद अ पंच। दोनों ने गलत किया तो क्या वो सही हो गया? सो दो गलत चीजें मिलके एक चीज सही नहीं बनाती। कल को आप कोई गलती कर रहे हो, दूसरा भी गलती कर रहा है, और फिर वो आपको कह रहा है तूने भी तो की, तो उसको यही जवाब देना, भाई दो गलत चीजें मिलके सही चीज थोड़ी बनाती है। ठीक है मैं तो गलत हूं, but why are you wrong. हाँ जी कविता, अभी तो बताया ही नहीं मैंने, अभी तो बनना, करनी है बात मैंने।
ठीक है, यहां तक बात समझ आई। तो महात्मा गांधी हमें, I mean Mahatma Gandhi हमेशा ये बोलते थे कि your means should justify your ends. आपके एंड्स आपके मींस को जस्टिफाई नहीं करेंगे। समझ आई बात करेंगे? आपके एंड क्या है? एग्जाम को क्लियर करना। उसके लिए आपने क्या किया, आपको पता लग गया कि अभिनव सर पेपर बना रहे हैं, लेट अस से, मैं बना नहीं रहा ना, मैं बना सकता हूं ना, मैं उस कैपेसिटी में हूं। आपको पता लग गया, आप मेरे पास आ गए तो कैश लेके सभी बच्चे, सर ये लो इतने पैसे ले लो, हमें पेपर दे दो। ये क्या मीन्स है? ये फ्रॉडुलेंट मीन्स है। आपको पता लगा कि आप ब्लूटूथ लगा के जा सकते हो, एग्जाम दे रहे हैं तो आप चले गए। आजकल पता क्या होता है, एग्जाम में जैमर्स लगते हैं कि वहां कोई भी इक्विपमेंट काम नहीं करता। तो आपको पता है ब्लूटूथ के आप ले जा सकते हो, लेट सपोज, तो आप लेके ब्लूटूथ, मैं वहां दीवार के साथ ऐसे खड़ा हुआ था, आप ऐसे धीरे धीरे बोलते गए, मैं आपको बताता गया कि इसका जवाब ये है। मेरे पास भी गूगल था, मैं भी कोई बहुत ज्यादा स्कॉलर नहीं हूँ कि हर सवाल का जवाब आता था, मैं गूगल करके आपको क्या करता गया, बताता गया। ठीक है, तो ये क्या है? चीटिंग है। मीन्स गलत है कि सही है? गलत है। एंड क्या था? एग्जाम क्लियर करना। सो अगर आप मैकियावेली को सुनोगे, अगर आप मैकियावेली को सुनोगे, मैकियावेली पता ना कौन है? कौन है? Father of European secularism. वैसे बहुत लंबी चौड़ी कहानी है मैकियावेली की। उसने ह्यूमिलेशन फेस की थी, जैसे चाणक्य ने ह्यूमिलेशन फेस की थी ना, वैसे मैकियावेली ने भी ह्यूमिलेशन फेस की थी। और उसके बाद वो बात चाहता था कि इटली को मैं बहुत अच्छा देश बना दूं, ग्लोरीफाई करना चाह रहा था अपने देश को। तो फिर उसने थ्योरी लिखी the Prince, जिसमें उसने प्रिंस को कुछ टिप्स दिए कि तुझे देश कैसे चलाना चाहिए। एनीवे, ठीक है, that was Machiavelli. तो मैकियावेली कहता है your means should justify your ends, लेकिन वो सिर्फ नेशनल इंटरेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में कह रहा था। किसमें? नेशनल इंटरेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में। आपका मींस क्या है? आपका देश सस्टेन करता जाए, उसके लिए अगर आपको पाकिस्तान में बम फेंकना पड़ जाए तो आप क्या करोगे? फेंक दोगे। अब वो मीन सही है कि गलत है? गलत मीन्स है ना, बट your ends क्या है? सस्टेन करना देश को। So for some people like Machiavelli, your means should justify your ends, but for others like Gandhi ji, अगर आप कांटों को भीजोगे तो उसमें से कभी भी फूल नहीं निकलेंगे, कांटे बीजोगे तो कांटे ही मिलेंगे। So for him it was means. तो मींस उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। कहते हैं अगर मीन साफ होंगे तो आपके एंड्स ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे? साफ हो जाएंगे। उनके लिए नॉन वायलेंस का मतलब ये नहीं था कि मैं किसी को हार्म नहीं कर रहा।
फॉर एग्जाम्पल, एक बहुत लंबा चौड़ा इंसान, साढ़े छह फुट का तगड़ा, मेरे पास से निकल रहा है, मेरे पास से निकल रहा है और मेरी बहस होगी उसके साथ, मेरी बहस होगी किसी भी बात के, किसी भी बात को लेके। उसके बाद I decided कि मुझे इसको नहीं मारना, तो इसका मतलब नॉन वायलेंस नहीं है। उनका कहना था कि थॉट में आ जाना violence is also violence, actions में आ जाना तो वो वायलेंस है ही। तो नॉन वायलेंस के पाथ पे चलना कहते हैं बहुत टफ है। अब सपोज कीजिए कि उस इंसान को मैं मारना चाह रहा हूं जो मेरे साथ बहस करके गया, लेकिन कंसिडरिंग उसकी बिल्ड, मैंने क्या कहा कि नहीं यार मैं पंगा लूंगा इसके साथ तो क्या हो जाएगा, ये मुझे मार देगा। और फिर मैं बोलता हूं यार मैं गांधी जी का भक्त हूं, मैं इसको कुछ नहीं कहता, मैं नॉन वायलेंस का preacher. But this is not something which is non violence. Non violence में और या फिर नॉन वायलेंस के पाथ पे चलना तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन का ट्रेट है। अब सपोज कीजिए मैं साढ़े छह फुट का और मेरा बहुत बिल्ड बड़ा है और मेरे सामने कोई पांच फुट का पर्सन आता है और वो मेरे साथ लड़ने की कोशिश कर रहा है, मुझे गलत बोल रहा है, and then I chose not to hit him, not to say anything. Why? Because my principles are being non violent और ना ही मेरे दिमाग में है उसको हार्म करना। ये क्या हुआ, मैंने अपने आप को रोका, मेरी जंग हुई अपने आप से किस चीज के बारे में कि नहीं उसको नहीं मारना। मैं उस कैपेसिटी में था मैं उसको मार सकता हूं, मैं उस कैपेसिटी में था मैं मार के जीत जाता, मैं उस कैपेसिटी में था वायलेंस के थ्रू मैं उसको सबक सिखा सकता था, but I still chose what? Non violence. तो मेरी जंग चलती रही मेरे साथ उसको ना मारने की। तो ये जंग में मैंने किस चीज को जिताया? नॉन वायलेंस को जिताया। तो मैं तो बहुत क्या हो गया, स्ट्रांग हो गया। तो नॉन वायलेंस को हमेशा जो स्ट्रांग लोग हैं वो ही प्रीच कर सकते हैं, जो कमजोर लोग हैं वो नॉन वायलेंस को प्रीच नहीं कर सकते। सो इट इज नॉट मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, इट इज मजबूती का नाम महात्मा गांधी। अब आई बात समझ? Online, is that clear? Okay, तो बात तो पीस की कर रहे थे कि पीस को सस्टेन कैसे किया जाता है, जिसमें मैंने आपके साथ आ, नीची का नाम शेयर किया, मैंने परेटो का नाम शेयर, ये सारी चीजें पॉलिटिकल साइंस से पढ़ी जाती होती हैं। नीची के क्या थॉट्स हैं, परेटो के क्या थॉट्स हैं, पावर, थ्योरी ऑफ पावर क्या है, फॉक्स एंड लायन सर्किट क्या है, सारी बातें वहां की हैं, आपके लिए जरूरत नहीं है। यू जस्ट रिमेंबर हमने इन चीजों के ऊपर फोकस करना है। एग्जैक्टली पीस क्या होता है, why it's so fragile in today's world, what can be done to establish peace, क्या हम वायलेंस यूज कर सकते हैं पीस को एस्टैब्लिश करने के लिए, और मेन रीजंस क्या है कि हमारी सोसाइटी में वायलेंस क्यों ग्रो कर रही है। अब जैसे डेमोक्रेसी, जस्टिस और ह्यूमन राइट्स है, वैसे ही पीस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन गया है आज की सोसाइटी में। And I don't know NCERTs में से इसको क्यों हटा दिया गया, बट पीस की तो बहुत ज्यादा जरूरत है कंसिडरिंग आज जो दुनिया है वो कैसे जंग में जा रही है, कैसे माहौल में जा रही है। What are we trying to achieve? अभी मैं आपको सिटीजनशिप भी करवाऊंगा ना, देन वहां पर हम रियलाइज करेंगे लोग क्या हो जाते हैं, स्टेटलेस हो जाते हैं। आप सभी के पास आधार कार्ड है, आप सभी के पास वोटिंग अधिकार है, आप क्या हो, इस देश के सिटीजन्स हो। बट कुछ लोग हैं जिनके पास ये सारी चीजें नहीं है, वो क्या है, दे आर स्टेटलेस। जहां से आए उन्होंने भी नहीं एक्सेप्ट किया, जहां गए उन्होंने भी नहीं एक्सेप्ट किया। आपने अक्सर सुना होगा कि लोग डंकीज लगा के कहां जाते हैं, अमेरिका जाते हैं। एंड टू देयर सरप्राइज अपने आप को क्या पाते हैं, स्टेटलेस। अगर आप बॉर्डर क्रॉस भी कर लेते हो, हाल पता कितना बुरा करते हैं, मारते हैं वो डंडों के साथ, हड्डियां तोड़ देते हैं, और वो हड्डियां जोड़ने के लिए कोई प्लास्टर नहीं होता, अपने आप जुड़ती हैं पंद्रह बीस दिन बाद। उतनी देर तड़पो, जेल में बंद रहो, और इतनी एक्सट्रीम टेम्परेचर में एक कमरे में आपको डाल देते हैं। उस कमरे में तकरीबन बारह पंद्रह बीस जाने होते हैं जो लेटे हुए होते हैं। एंड ओपन टॉयलेट्स, कैसे टॉयलेट्स? ओपन, कमरे के अंदर ही, मतलब कुछ हिडन नहीं है। अगर आपको लगे कि वॉल है या कोई कपड़ा है, नथिंग हिडन नहीं है कुछ भी। सो ऐसे ही चीजों पे जाना, आप, आप स्टेटलेस हो चुके हो, तो आपको इस चीज की एहसास इसलिए नहीं होता बिकॉज आपके पास सिटीजनशिप राइट्स हैं, और जिनके पास सिटीजनशिप राइट्स हैं उनमें भी सेकंड क्लास सिटीजन हैं, जिनको डिप्राइव किया जाता है सिटीजन होने के बावजूद भी बेसिक राइट्स के बारे में। वो तब बात करेंगे हम जब हम सिटीजनशिप के बारे में बात करेंगे, ठीक है। So nineteen century German philosopher Friedrich Nietzsche was one of those who glorified war. Nietzsche did not have value peace because he believed that only conflict could facilitate the growth of civilization. समझ आई बात? इनका विश्वास किसमें था? कॉन्फ्लिक्ट में। लड़ो, लगी रहे लड़ने वाले, है ना, गुस्से में। So several other thinkers have similarly condemned peace and commend strife as a vehicle of individual heroism and social validity. The Italian scholar theorist Vilfredo Pareto, जिनके बारे में मैं बात कर रहा था, पावर के बारे में बात कर रहा था, theory, argued that people who were able and willingly to use force to achieve their goals constitute the governing elites in most sections. He described them as lions. He described them as lions. This is not to suggest that the cause of peace had no champions. In fact, it मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि पीस के लिए कोई नहीं था। In fact, it occupied the central place in original teachings of almost all religions. Religions की भी बात छोड़ो, Mahatma Gandhi, then Nelson Mandela, then Martin Luther King. अभी हम सिटीजनशिप देखेंगे तो उसमें मार्टिन लूथर किंग के बारे में बात आएगी, ठीक है। Then Aung San Suu Kyi, then Irom Sharmila. पता है इन सभी के नाम आपको पता है किन किन के बारे में बात कर रहा हूं? तो फिर लिखते क्यों नहीं हो? What do you want? A for apple से शुरुआत करूं? हाँ जी,
सर इसी पॉइंट में सर जैसे पर उन जैसे Mahatma Gandhi, Martin इनका इवेंचुअल फेट तो असैसिनेशन ही थी, अगर इन्होंने प्रीच ही की तो इनको लॉन्ग टर्म बेनिफिट क्या हुआ प्रीच करने से?
इनको लॉन्ग टर्म बेनिफिट हुआ कि जिस कॉज के लिए ये लड़ रहे थे वो कॉज तो मिल गया इनको।
बट अभी तक पीस तो कहीं पर एस्टेब्लिश हुई नहीं।
देखो ऐसा है, peace is a journey, peace can never be the destination. Peace क्या है? एक जर्नी है जिसके ऊपर आपको चलते जाना है। How can it be a destination as long as, uh, human element involve है? पीस कैसे हो सकता है? आपने कभी जंगल देखा? देखा? या वो भी छोड़ो, मोहल्ला देखा? मोहल्ले में कुत्ते देखे? देखे कि नहीं? मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो चुपचाप बैठे होते हैं, सो रहे होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो लड़ते भी हैं। सो ये तो ट्रेट्स हैं, हमेशा चलते जाते हैं। आपको उस फिनोमेना पे चलते जाना है जो फिनोमेना ह्यूमन सिविलाइजेशन के लिए बेनिफिशियल है, और वो क्या है? पीस का फिनोमेना। उसमें अगर आपको, अ, विक्ट्री मिल रही है तो वो कुछ टाइम के लिए विक्ट्री मिल रही है। अल्टीमेट विक्ट्री आप पीस से डिफाइन कर रहे हो, बट अल्टीमेट विक्ट्री है कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप पीस के साथ चलते रहो तो बेटर है। कोल्ड वॉर के दरमियान भी आपको कौन सा फेज देखने को मिला था? थॉ का फेज देखने को मिला था, डिटेंट देखने को मिला था, जहाँ एस्केलेशन रुक गई थी। उसके बावजूद भी आगे आपको फिर जंग देखने को मिली। जब डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर हुआ, जब सोवियत यूनियन टूट गया, उसके बाद आपको पीस देखने को मिला। आपको रशिया और अमेरिका के बीच में रिलेशंस इंप्रोवाइज होते हुए देखने को मिले, बट क्या वो इंप्रूव कर गए? नहीं। फ्रांस और जर्मनी ने कितनी बुरी जंग लड़ी है आपस में, कैन यू इमेजिन? इतने कट्टर दुश्मन थे, but at later on they realise कि लड़ने का कोई फायदा नहीं है। कॉन्शियसनेस बढ़ी तो आज क्या है, दोनों मित्र हैं। Same goes for India Pakistan, आज हम लड़ रहे हैं, कल को शायद नहीं लड़ेंगे। तो peace is not the destination to be achieved, हो ही नहीं सकता। ये बहुत आइडियलिस्टिक बात मैं कर दूँगा, आदर्शवादी बात अगर मैं बोलूँगा क्या कि हमें हमारा अल्टीमेट मोटिव क्या है दुनिया में, पीस एस्टैब्लिश करना। मैं कहता हूँ अल्टीमेट मोटिव पीस एस्टैब्लिश करना है ही नहीं। हमारा मोटिव क्या है, हमारी जर्नी जो है वो चलती जाए क्या पीसफुली, जितने हद तक हम पॉसिबल कर पाए। बिकॉज कई बार पीस हासिल करने के लिए आपको क्या करनी पड़ जाती है, वायलेंस करनी पड़ जाती है। So how can peace be the ultimate destination? Can it be the? नहीं, इट कैनॉट बी। हाँ जी,
सर अब आपने बोला कि लड़ाई नहीं करनी चाहिए, मतलब वायलेंस नहीं करना चाहिए, और जब क्वेश्चन एग्जिस्टेंस का ना तब तो लोग लड़ते हैं।
मैं तो नहीं बोला, बिल्कुल लड़ते हैं, बिल्कुल लड़ते हैं। मैंने बोला तो है आपको कि अच्छा लोग लड़ते क्यों हैं?
अगर किसी के एग्जिस्टेंस पे क्वेश्चन है तो लास्ट में ऑप्शन वही।
क्या बड़ी सिंपल बात है, मच्छर आपको काटने आता है, क्या करते हो उसको? मारते हो। That is the, uh, question of your existence. अब आप उसको ये तो नहीं समझा सकते भाई देख तू भी सृष्टि पे आराम से रह, मैं भी रह रहा हूं, तू मुझे ना काटे, मैं तुझे नहीं कुछ कहता, चल जा। होता है ऐसे? नहीं होता ना। सो ये देखो, वॉयलेंस जितना मिनिमाइज कर पाओ उतना बेहतर है।
अब आपके ऊपर पाकिस्तान अटैक कर दे, आप क्या कहोगे? गांधी जी तो कहते थे ह्यूमन चेन ले जाओ, कहते ऐसे ह्यूमन एक दूसरे की तरफ हाथ पकड़े और बॉर्डर्स पे चले जाएं। सामने वाला एनिमी क्या करेगा, एक बॉम्ब फेंकेगा, ये जितनी ह्यूमन चेन है वो क्या हो जाएगी, सारी मर जाएगी। फिर कहते हैं दूसरी चेन जाओ, फिर दूसरी चेन के ऊपर बॉम्ब आएगा वो भी मर जाएगी। फिर कहते हैं तीसरी जाओ, तीसरी पे भी बॉम्ब आएगा फिर मर जाएगी। फिर कहते हैं चौथी जाओ, जब चौथी चली जाएगी तब एनिमी को क्या एहसास होगा, नहीं यार मैं तो बेकसूर लोगों को मार रहा हूं, मुझे ये नहीं करना चाहिए। कहते हैं ट्रांसफॉर्म करो उनके दिल को। बहुत सारे प्रीचर्स भी ऐसे ही कहते हैं। आपने बीके शिवानी देखा कभी, सुना उनको? ब्रह्म कुमारी के बारे में सुना आपने? हाँ जी। शहनाज के बारे में सुना? शहनाज गिल सुना है? तो वो जिस सेक्ट को आजकल आफ्टर द डेथ ऑफ, हाँ सिद्धार्थ के बारे में, तो ये सारी चीजें पता है इनको। उसकी डेथ के बाद जिस सेक्ट के साथ वो जुड़ी वो ब्रह्म कुमारी सेक्ट है, और वो बहुत पॉपुलर सेक्ट है क्योंकि वो हमेशा आपको क्या सिखाते हैं, पीस के बारे में ही बात करते हैं। वो कहते हैं सामने वाला अगर आपको चार गालियां भी दे रहा है, इट इज बिकॉज वो परेशान है, वो तंग है, तो उसके लिए भी प्रे करो कि वो रिफॉर्म हो जाए। आप इससे सब्सक्राइब करो थॉट से या ना करो वो अलग बात है, बट मैंने आपको जो बात बता दी वो अल्टीमेट बात है, peace can not be the destination, it has to be a journey. अगर जर्नी पीसफुल रहेगी तो जितनी देर के लिए आप यहाँ एग्जिस्ट कर रहे हो उतनी देर तक पीस मेंटेन करके रखो। जब आप चले जाओगे तो ऐसी लेगेसी छोड़ के जाओ जो बाकी भी अपनी जर्नी में पीस को प्रायोरिटी दें। हाँ जी।
तो जैसे आपने बात की महात्मा गांधी कहते थे ह्यूमन चेन बना के जाए बॉर्डर पे, कभी उन्होंने खुद क्यों नहीं कहा कि मैं लीड करूंगा, मैं भी इस ह्यूमन चेन का पार्ट बनूंगा?
हम्म, हम्म, हम्म। ये तो मुझे नहीं पता यार, ये तो मुझे नहीं पता।
अगर इतने ही नॉन
लड़ना किसके साथ था?
पाकिस्तान के साथ जैसे आप कह रहे थे जब आर्टिलरी और म्यूनिशंस के साथ ह्यूमन चेन पे अटैक हुआ, तो खुद क्यों नहीं उन्होंने कहा कि मैं भी जाऊंगा?
देखो गांधी जी वैसे तो जितनी भी मूवमेंट्स थी उसमें सभी में आगे ही रहे, उन्होंने डंडे भी खाए होंगे, वी डोंट नो, जेल भी तो गए हैं अक्सर। सो ही हैज डन एवरीथिंग जो रिक्वायर्ड था अपने टाइम पे। सो हम तो यहाँ ना उनकी तारीफ कर रहे हैं ना उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं। हम तो कंक्लूजन निकाल ही नहीं रहे और ना ही कंक्लूजन निकालना हमारा मकसद है। ठीक है, हमारा मकसद है चीजों को ऑब्जर्व करना, क्योंकि धरती का कंक्लूजन नहीं हुआ। आप यहाँ कितनी देर के लिए आए हो, ये ना कह देना दो घंटे के लिए, कितनी देर के लिए आए हो? साठ साल के लिए, सत्तर साल के लिए, अस्सी के लिए, नब्बे के लिए, सौ के लिए, इतनी की देर के लिए आए हो। लेकिन धरती तो आपसे पहले भी है, धरती आपके बाद भी है, है कि नहीं है? और धरती में आपसे पहले बहुत आए, आपके बाद बहुत आए, कहां से आए कहां को गए किसी को कुछ नहीं पता। तो रह क्या गया जिंदगी में? कंक्लूजन? नो, कंक्लूजन जब है ही नहीं आपके पास। आपने तो ऑब्जर्व ही किया ना कि मेरे से पहले भी थे, मेरे से बाद भी आएंगे, मेरे मरे भी और जिए भी। कंक्लूजन तो कुछ भी नहीं है, ऑब्जर्वेशन ही है। सो ऑलवेज ऑब्जर्व थिंग्स, क्योंकि जो कीननेस है ऑब्जर्वेशन की वही आपको किसी ना किसी स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पर लेके जाएगी जहां पर आप कुछ समझ पाओगे, कंसिडरेशन रख पाओगे कि हाँ ये मेरी एग्जिस्टेंस है। आई बात समझ? रैशनैलिटी के बेस पे, जैसे सॉक्रेटिस कहता है डायलेक्टिक्स। ओके, क्यों, क्यों नहीं वायलेंस हुआ? ये स्ट्रक्चरल फॉर्म ऑफ वायलेंस है। चाइल्ड लेबर को प्रमोट करना वायलेंस कैसे नहीं है? चाइल्ड मैरिज को प्रमोट करना वायलेंस कैसे नहीं है? बिकॉज अगर आप चाइल्ड लेबर कर रहे हो तो जो चाइल्ड है, जो बच्चा है, यू आर सब्जेक्टिंग दैट बच्चा टू द क्रुएलिटी। जिस उम्र में उसके खेलने की उम्र थी, उसके पढ़ने की उम्र थी, उसके डेवलप करने की उम्र थी, उसमें उसको कहां लगाया गया? काम पे लगाया गया। तो क्या वो क्रुएलिटी नहीं है उसके दिमाग के साथ, उसकी बॉडी के साथ, उसकी लाइफ के साथ? तो ये वायलेंस कैसे ना हुई? सिमिलरली चाइल्ड मैरिज क्यों नहीं है? You are depriving the person of its choice, जो शायद वो आगे जाके ले, बड़ा होके शायद उसने किसी और के साथ शादी करानी हो, पता लगा फादर साहब गए थे अपने फ्रेंड के साथ बच्चे की वो कराए, व्हाटएवर, रिश्ता कराए। Okay, so this is also violence only. हाँ जी, देखो मैंने बोला स्ट्रक्चरल वायलेंस कि एक स्ट्रक्चर में इस चीज को क्या किया जा रहा है, यूज किया जा रहा है। आप चाइल्ड की हेल्प कैसे कर रहे हो? उसको, उसको देखो, उसको तो काम क्यों चाहिए, किस चीज के लिए काम चाहिए उसको? है जी, पैसों से क्या करेगा? खाना खाएगा ना, तो हेल्प करो उसकी खाने के साथ, हेल्प करो उसकी, उसको पढ़ा के, ताकि जब उसकी एज कंप्लीट हो जाए वो ऑटोमेटिकली कोई जॉब लेके पैसे कमाए। पैसा कितनी देर तक किसी को दोगे, कब तक दोगे? आप मेरे को पैसा कितनी देर तक दोगे बताओ? अगर मैं आपसे मांग रहा हूं पैसा, कितनी देर तक देखते जाओगे बताइए? दे दोगे? एक दिन दे दोगे, दो दिन, दस दिन, महीना दे दोगे, साल दे दोगे, but at one point of time आप मेरे से क्या एक्सपेक्ट करोगे कि अपने पैरों पे खड़ा हो जा? तो help is not money. Money तो एक ऐसी चीज होती है किसी को भी सबसे आसान हेल्प पता क्या होती है? पैसे की हेल्प। मैंने आगे भी बताया था, सबसे इजी मदद कौन सी होती है? पैसे की मदद। सबसे मुश्किल मदद होती है किसी को कैपेबल बनाना। हाँ जी, बता तो दिए आपको बात, काम क्यों करवा रहे हो? उसकी उम्र काम की है, काम की उम्र है उसकी, क्या उम्र है उसकी? उसकी पढ़ने की उम्र है ना, तो पढ़ने दो, पढ़ने के बाद काम दे दो उसको। खाना देना चाहते हो खाना दे दो, गवर्नमेंट की स्कीम्स है मिड डे मील्स वाली, उसमें एनरोल करवा दो, तो सब कुछ तो उसको आप ऐसे हेल्प कर सकते हो। काम देके आप अपनी मदद कर रहे हो एक्चुअली, उसकी नहीं कर रहे। अमर्त्य सेन तो कैपेसिटी बिल्डिंग की बात करते हैं, बिल्कुल ठीक है। चलो एनीवेज, अभी अगले टॉपिक पे भी जाना है, इसको ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, ठीक है? मैंने आपको सिटीजनशिप भी करवाना है। ओके, सो वर्ल्ड वॉर देखा, नाजिज्म फासिज्म पता है आपको? फासिज्म वर्ड किसके साथ कनेक्ट किया जाता है? मुसोलिनी के साथ। किसके साथ? मुसोलिनी के साथ। कहां पर? इटली में। और फासिज्म किसके साथ वर्ड कनेक्ट होता है? मत लिखना, कसम खाओ, ऐसे सभी ऐसे हाथ खड़ा करके कसम खाओ और लिख लो, हम इस क्लास में कुछ भी अपनी कॉपी पेन पर नहीं लिखेंगे। हम सोच के आए हैं कि हम जीरो होके आए हैं, जीरो होके जाएंगे। रोज आके ये पोएम नरेट किया करूंगा मैं, खड़े होके नेशनल एंथम की तरह गाया करेंगे, ठीक है? या तो बहुत समझदार हो या पढ़े लिखे हो, या आपको लगता है ये रेलेवेंट चीजें नहीं है। तो Nazism is related to Hitler. Hitler ने क्या किया था नहीं पता तो पता करके आना। So war ended with the USA dropping atom bombs on the Japan cities Hiroshima and Nagasaki. ठीक है, एक लाख बीस हजार बंदा मर गया था, मैंने आपको बताया, न्यूक्लियर बॉम्ब फेंका गया था, ठीक है जी। And post war decades were marked by the intense rivalry. Post war, world war के बाद की राइवलरी किसके बीच में थी? Capitalist USA and communist USSR for world की सुप्रीमेसी, मतलब हेजेमन बनने की जंग थी। Since nuclear weapons had become new currency of power, both countries began to make the stockpile them on the large scale. So Cuban Missile Crisis, October 1962, जो मैंने आपको बताया, particularly dark episode in this unfolding military competition. It began with American spying plane discovered के सोवियत यूनियन ने क्या रखी है मिसाइल। तो मैं नहीं पढ़ रहा, मैंने बता दिया आपको, you read it on your own, ठीक है। Meaning of peace. Peace is often defined as the absence of war. The definition is simple, bus, but misleading. It's not absence of war. Peace is something beyond absence of war. इस मुल्क में जंग चल रही है, चल रही है, कहां चल रही है? इस मुल्क में स्ट्रक्चरल जंग चल रही है, गुर्बत की जंग चल रही है, भूख हंगर की जंग चल रही है। मैंने क्या बोला? गरीबी की जंग चल रही है, हंगर की जंग चल रही है, सैनिटेशन की जंग चल रही है, अनएम्प्लॉयमेंट की जंग चल रही है, करप्शन की जंग चल रही है, विमेन राइट्स की जंग चल रही है, दलित्स की जंग चल रही है, ट्राइबल्स की जंग चल रही है। बताओ किसकी जंग नहीं चल रही इस देश में? So it is not merely the absence of war, it is beyond that. अगर आपको इसके मतलब पता होंगे तभी आप लिख पाओगे। ऐसे कैसे लिखोगे जब खाने ही नहीं खुलेंगे तो ऐसे कैसे लिखोगे? पीस के ऊपर लिख के आना होगा तो क्या लिखो, लिख दोगे? बात तो ज्यादा से ज्यादा क्या करोगे? महात्मा गांधी का नाम लिख दोगे, यही करोगे, इसके बियॉन्ड आपको पता ही कुछ नहीं। फिर लिख दोगे it is absence of war बस, या यूएसए यूएसएसआर की राइवलरी के बारे में लिख दोगे बस, शायद इसके बियॉन्ड कुछ लिख पाओगे आप। इसलिए मैं बोलता हूं दिस इज द टाइम। देखो पर्टिकुलरली मेरी कोशिश थी कि जो टू थ्री ईयर है उनकी जो फाउंडेशन है it has to be strong, okay. So therefore I started with this concepts.
I started with these concept ताकि आप इन चीजों को समझ पाओ, आपके दिमाग और खुल पाए और आप लिख पाओ। And you guys can do it, क्योंकि करने वाले भी ऐसे ही चेहरे होते हैं, ऐसे ही दिमाग होते हैं, बस एक चीज का फर्क होता है, वो करना चाह रहे होते हैं। So this is because war is usually equated with the armed conflict between the countries. However, what happened in Rwanda or Bosnia was not a war of this kind, yet it represented a violation of the cessation of peace. Anyway, so the second step in defining peace would be to see, I mean, would be to see it as absence of violent conflict of all kinds, including war. So ये बड़ी important चीज है, violence of all kinds, including war. Absence of war is only one type of peace, not the ultimate peace. Not the ultimate peace. So all kinds, including war, riot, massacre, assassination, or simply physical attack and structural violence as well. So definition is clearly better than the earlier one, yet it does not take us very far. देख रहे हो, पहले से बेहतर ये, बट इसने भी हमें बहुत आगे तक नहीं लेके गई। So violence is often rooted in very structure of the society, social institution practices, जिसके बारे में आपके साथ बता रहा था, ठीक है, इनविजिबल वे, जैसे caste, class, gender, it is also cause of injury. Oppress, structural violence of this kind may produce large scale evil consequences. Okay, so class disparity, गरीब अमीरी, patriarchy, colonialism, racism, communalism, forms of structural violence. Untouchability India में प्रैक्टिस होना, वो भी फॉर्म ऑफ क्या है, स्ट्रक्चरल वायलेंस है, वायलेंस की ही फॉर्म है। Oppression, inequality in developing countries, majority of labouring classes are confined to the informal sector. Patriarchy क्या है, ये भी वायलेंस है। कॉलोनियलिज्म क्या है, ये भी वायलेंस है। अब अंग्रेज यहाँ के रूल कर रहे थे, चाहे हमारे ऊपर डंडे ना मारे, तब भी वो क्या है, वायलेंस है। मेरी इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग को मेरे से छीनना भी क्या है, वायलेंस है। मेरे घर वाले मुझे डिसीजन ना लेने दे, मेरे, मेरे घर वाले मुझे डिसीजन ना लेने दे, और मैं बड़ा हो चुका हूं, मैं एडल्ट हो चुका हूं, वो भी क्या है मेरे ऊपर, वायलेंस है। मुझे मेरी बात ना रखने देना इज ऑल्सो वायलेंस। मुझे मेरे पैशंस को परस्यू ना करने देना इज ऑल्सो वायलेंस। मेरी बहन को ना फेवर करके मुझे फेवर करना is a violence on her. समझ रहे हो कि नहीं? सो, मेरे घर में काम करने वाली लड़की के साथ वितकरा करना इज ऑल्सो वायलेंस। गरीब को गरीब समझना, अमीर को अमीर समझना और अपने एटीट्यूड में डिफरेंस लाना इज ऑल्सो अ वायलेंस।
मदर के राइट्स को डिप्राइव करना कि पहले सभी घर में खा लें फिर मदर को जो बचेगा वो मिल जाएगा, इज ऑल्सो अ वायलेंस। वो फील करे या ना करे, यही क्या है? स्ट्रक्चरल वायलेंस। आप पढ़ा दिमाग में वायलेंस, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में हम क्या कर रहे थे, बात कर रहे थे। तो see, all wrong doing rises because of the mind. If mind is transformed, can wrong doing remains? बताइए। A question for you. I object to violence because when it appears to do good, the good is only temporary. The evil it does is permanent. तो I think मैंने आपको स्ट्रक्चरल वायलेंस वाला पार्ट क्लियर कर दिया है। अपार्थाइड वायलेंस, रेशियलिज्म वायलेंस, कितना वायलेंस है, एक वायलेंस है। आपको लगता होगा शायद वायलेंस खत्म होगी, बट वायलेंस, आप स्ट्रक्चरल वायलेंस को कंसिडर नहीं करते, और स्ट्रक्चरल वायलेंस तो हर जगह आपको देखने को मिलती है। मैं क्लास में फेवरेटिज्म करूं किसी पर्टिकुलर बच्चे के साथ, दैट इज अ वायलेंस। किसके साथ? दूसरों के साथ। समझ आ रही बात? अपनी ड्यूटीज ना परफॉर्म करना अपने फैमिली के प्रति इज अ वायलेंस उनके लिए। तो दिस इज स्ट्रक्चरल वायलेंस, और भी ज्यादा डीप जाके। बाकी आप ncert वाला भी याद कर लोगे, more than enough for you, ठीक है। और just and lasting peace can be attained only by articulating and removing the latent grievances and cause of conflict through the process of dialogues. तो और क्या बोलोगे, यही बोलोगे डायलॉग के थ्रू क्या करना है, सॉर्ट करना है सारी चीज को। And the ongoing attempts to resolve problem between India and Pakistan also includes promoting increased contacts among people in all walks of the life. So eliminating the violence. United Nations UNESCO observed that since war begins, begins in the minds of the men, it is the minds of the men that the defenses of the peace must be constructed. अब ये बात तो यहां से पक्की होगी क्या कि जो वॉर है वो किसके दिमाग में आती है? मैन के, वुमेन के नहीं आती। एंजॉय, ठीक है। So however, we have noted that violence does not originally merely within the individual psyche, it also rooted in certain social structures. So देख चुके हैं ये सारी चीज, ठीक है ना। सोशल स्ट्रक्चर्स में भी है और उसके अलावा इंडिविजुअल साइकी में भी है। हाँ जी,
सर यहाँ पर ये जैसे पॉइंट दिया हुआ है नोबेल प्राइज पीस प्राइज मिला है, ऐसे तो यासर अराफात को भी नोबेल पीस प्राइज मिला हुआ है पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन से।
हाँ जी, बिल्कुल, हाँ।
तो फिर क्या हम कंसिडर कर सकते हैं कि ये पीस प्राइज जो पर्पस है वो फुलफिल हो रहा है?
देखो पर्पस में फिर बात वही हो जाती है ना, मतलब अगर कोई एक स्टेप भी लेता है उस डायरेक्शन में और वर्ल्ड को लास्टिंग पीस देने की कोशिश करता है, then that effort needs to be acknowledged, because ultimate motive क्या है? पीस अटेन करना। So it is not necessary. अब ऐसा तो हो जाए तो एक भी पीस प्राइज इसको मिला तो मतलब दुनिया में शांति बरकरार होगी, ऐसा नहीं ना होता। ये तो मैं आपको बता के हटा था अभी।
बट सर जब उसको मिला था वो उस ऑर्गेनाइजेशन का चीफ था उस टाइम, तो फिर एक टेररिस्ट
हाँ, इन, ये, ये भी तो, ये भी तो डिबेटेबल ही है, प्राइसेस भी तो डिबेटेबल ही है। तो यहां तक तो I think it is clear, ठीक है।
Okay, इसको देख लें। What is she saying? The way to bring about peace is to punish the people who are responsible for violence. No, Munni, violence should not be used to counter the violence. We can only bring about lasting peace by stressing on peaceful means. Ah, now that you sound like the champion of the peace, tell me, are you using similar peaceful methods to deal with your younger brothers? Or is the or is the threshing him policy being pursued? वो फिर चुप हो गया था बेचारा। अब देखो ये है तो अच्छी चीज, बहुत अच्छी चीज है, अगर आप पढ़ना चाहो तो, तो पढ़ लेना, ठीक है, टाइम कम है लेकिन है अच्छी चीज, ठीक है, वेरी नाइस, इसको पढ़ना। मैंने आपको यहीं से बताया था क्या मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, मजबूती का नाम महात्मा गांधी। मेरे को भी कोई इल्म नहीं होता कि मैं बैठा होता हूँ एक रात और मुझे भगवान आके बता रहे होते बेटा कल क्लास में जाके ये बोलना है आपने, ठीक है। So it is all that you read and you try to understand and you deliver in a better manner. You what is the source of knowledge of a mentor? It is the books. फर्क ये है, आप एक किताब पढ़ते हो, मेंटोर्स को ज्यादा किताबें पढ़नी होती हैं ताकि आपको बेहतर समझाया जा सके, ठीक है। तो आप खुद भी पढ़ने की कोशिश करो, कैसे पढ़ा जाता है मैंने वो भी बताया। तो different approaches to pursuit of peace, different strategies have been used for the pursuit and the maintenance of peace. These have been shaped by three distinct approaches. ये approaches देखो पीस को मेंटेन करने की। First approach accords centrality to the states respecting the sovereignty. अब सॉवरेनिटी एक्नॉलेज कब की गई थी बताइए? ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया, कल बताया तो था यार, क्या करते हो यार, कौन से साल में?
348।
1648। ये तो नहीं कल बताया था शायद मैंने, ये तो नहीं बताया था साल, है ना? तो जो बताया था वो याद रह गया था। And treats competition among them as a fact of life. Its main concern is with the proper management of this competition. Basically, sovereignty of the states को एक्नॉलेज करना। बैलेंस ऑफ पावर शब्द का इस्तेमाल किया गया यहाँ पर। बैलेंस ऑफ पावर एक पूरा लेक्चर है, क्या है पूरा लेक्चर कि बैलेंस ऑफ पावर कैसे मेंटेन की जाती है इंटरनेशनल रिलेशंस में। इसके ऊपर आप मेरे से जानकारी लोगे थोड़ी सी, ठीक है। सेकंड अप्रोच क्या है? Second approach to grant, not to, it's to, मतलब ये भी क्या करती है, grant the deep rooted nature of interstate rivalry, but it stresses the positive presence of possibilities of the interdependent. It underscores the growing social and economic cooperation among the nation. तो पीस कैसे मेंटेन किया जाता है? कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस के साथ। उसको क्या बोलते हैं हम? Social and economic cooperation among the nations, ठीक है। So unlike the first two approaches, the third consideration, the state system to be passing phase of human history. It envisages the emergence of the supranational order and sees the fostering of a global community. So कोशिश क्या है? वर्ल्ड को क्या बनाना? ग्लोबल विलेज बनाना। बेसिकली यहाँ जो जिस पीस के बारे में बात हो रही है वो स्ट्रक्चरल वायलेंस को कैटर करने की बात नहीं हो रही है। यहाँ बात हो रही है जंग को अवॉइड करने की। वो कैसे होता है? सॉवरेनिटीज को एक्नॉलेज करके, सोशल एंड इकोनॉमिक कोऑपरेशन बढ़ा के और वर्ल्ड को ग्लोबल विलेज बना के। बस खत्म, खत्म। जितना कुछ लिखा मैंने इन तीन शब्दों में आपको क्या कर दिया, समराइज कर दिया, ठीक है। सो कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस भी नो, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आपको अच्छे से पता है। अच्छा, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बनी थी वर्ल्ड में पीस मेंटेन करने के लिए, बट क्या पीस सस्टेन हो पाया दुनिया में? शायद नहीं हो पाया पीस सस्टेन, शायद हो भी पाया। सो वी, अगर हमें बताना है पीस सस्टेन हो पाया तो उसके एग्जांपल्स लिखने पड़ेंगे कहां कहां ये कामयाब हुए। अगर हमें बताना है कि पीस सस्टेन नहीं हो पाया तो हम लिखेंगे कहां कहां ये फेल हुए। कौन? यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन बनाई किसने ये यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन?
यूएस
इससे पहले कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी? League of Nations. League of Nations fail हुई, लीग ऑफ नेशंस के फेल हो, अच्छा लीग ऑफ नेशन किसने प्रपोज की थी?
यूएस ने।
ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी किसने की थी?
वुडरो विल्सन।
वुडरो विल्सन ने, लेकिन खुद नहीं आया लीग ऑफ नेशन में, खुद उससे बाहर हो गया। चलो आईआर का कॉन्सेप्ट है, आईआर के लिए ही छोड़ देते हैं। और उसके बाद यूनाइटेड नेशंस आया, यूनाइटेड नेशंस में खुद आया, तो काफी देर तक अच्छा भी काम किया यूनाइटेड नेशंस ने, बट एनीवे जिसकी ऑर्गेनाइजेशन है उसके अगेंस्ट वो कैसे जा सकती है? क्यों? क्योंकि जब इराक के ऊपर अटैक किया गया तब यूनाइटेड नेशंस ने कुछ नहीं किया। ओके, सो अभी हमें थ्रेट्स क्या देखने को मिल रहे हैं? राइज ऑफ टेररिज्म हमें देखने को मिल रहा है। तो ये आपको पढ़ लेना इसको, इसमें it's just reading for you, इसमें कुछ समझने वाला ज्यादा नहीं है, सेल्फ रीडिंग है, ठीक है। चलो ठीक है ना, समझ आई बात मेरी। अब बात करते हैं किसके बारे में, सिटीजनशिप के बारे में। गलत आपको समझ आ रही है बातें कि नहीं आ रही है, कि इट इज ओनली के मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं जो बता रहा हूँ वो आनी चाहिए समझ, बाकी अल्टीमेटली तो आप ही बता सकते हो कि नहीं, क्योंकि मेरी तसल्ली की बात नहीं है, आपकी तसल्ली की बात है। समझ आ रही है कि नहीं? ये कैसे यस है यार, इतनी ढीली बातों में मैं पढ़ाया करूं आपको तो कैसे भी लोग। I think it was 79 page.
लो जी, कौन सा पेज है? 79, ठीक है। सिटीजनशिप, सिटीजनशिप क्या होता? किसी भी पॉलिटिकल कम्युनिटी की फुल मेंबरशिप को हम क्या बोलते हैं? सिटीजनशिप। अब सिटीजनशिप की भी बहुत लंबी स्टोरी है और सिटीजनशिप कितनी ज्यादा जरूरी होती है आपको इसकी रियलाइजेशन अभी नहीं होएगी, लेकिन आगे भी शायद नहीं होएगी क्योंकि आपका देश बहुत बढ़िया है, ठीक है। अब अमेरिका जैसे स्टेट की आपके पास हो, क्या कह रहे हो जी अरमनजोत, क्या कह रहे हो? और जिसका जो डाउट है वो लिख दिया करो, ओके? आप लिखो I have a doubt, मैं फिर बाद में समझूं, उसका क्या फायदा। नहीं नहीं, आप भी डफर नहीं हो Pankaj, you are also good. ऐसा क्यों बोल रहे हो आप? Why are you thinking like that? देखो अब तो आप सोक्रेटिस के रास्ते पे चल गए, वंस you have accepted कि मुझे कुछ नहीं पता, ठीक है। चलो जी, सिटीजनशिप। सिटीजनशिप में मैं आपको क्या बता रहा था, सिटीजनशिप का होना बहुत जरूरी है। बात शुरू होती है राइट्स की, क्योंकि अगर सिटीजनशिप होगा, होगी तो क्या मिलेंगे आपको? अधिकार मिलेंगे। क्या मिलेंगे? राइट्स मिलेंगे। कैसे राइट्स मिलेंगे आपको? हर तरह के राइट्स मिलेंगे जो देश में आपको मिलने चाहिए। अब सिटीजनशिप के रिगार्डिंग जो जंग है वो भी बहुत समय से चलती आ रही है। अगर हम बात करें किसकी, मार्टिन लूथर किंग की, तो मैंने आपके साथ डिस्कस कर रहा था मार्टिन लूथर किंग। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ जो डिस्क्रिमिनेशन है वो लोग ही आपस में करते हैं, कई बार तो जो स्टेट की पॉलिसी है वो भी डिस्क्रिमिनेट करती है। समझ सकते हैं इस बात को? लेटर से ऐसी पॉलिसीज बननी शुरू हो जाएं जिसमें जो स्टेट है वो डिस्क्रिमिनेट करे किसके साथ? सिटीजन्स के साथ, कि ये ब्लैक है इनको राइट्स नहीं देने, ये व्हाइट है इनको राइट्स देने हैं, ये सो एंड सो एथनिसिटी के इनको राइट्स नहीं देने। जैसे श्रीलंका में हमने क्या देखा, तमिलियंस के साथ ट्रीटमेंट। साउथ अफ्रीका में हमने क्या देखा, अपार्थीड। इवन अमेरिका में भी सेम ही चीज हमें देखने को मिली। इंडिया में हमें क्या देखने को मिला जब ब्रिटिशर्स थे,
हाँ जी।
सेम चीज हमें यहां पर भी विटनेस करने को मिली। सो स्टेट स्पॉन्सर्ड डिस्क्रिमिनेशन। आज मुल्क में हमारे अनटचेबिलिटी को क्या कर दिया गया है, अबॉलिश। और कौन सा आर्टिकल है जो अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करता है? Article 17, which is a fundamental right. कौन से पार्ट के अंदर? पार्ट 3 के अंदर।
जी।
समझ रहे हो? तो उसको तो एलिमिनेट कर दिया गया है, हम इस चीज को समझते हैं। लेकिन व्हाट अगर आपके कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा गया होता कि अनटचेबिलिटी will remain और जितने भी दलित्स हैं उनको हम शहरों के बाहर क्या करेंगे, एक अलग जगह देंगे जहां पर वो बसेंगे, और उनको शहरों में आना अलाउड नहीं होगा, जहां जहां से निकलेंगे पीछे झाड़ू लगा के जाएंगे और वो रास्ता साफ होता जाए। Can you imagine that situation?
एंड उसके बाद क्या होता है, वो इस चीज को चैलेंज करते हैं कोर्ट में, और कोर्ट क्या कहती है कि नहीं, इनके फेवर में ये चीज होनी चाहिए, we should throw open the public parks, general के लिए भी और दलित्स के लिए भी। और हम क्या करते हैं, वो पार्क्स को ही बंद कर देते हैं कि जाएंगे नहीं। Can you imagine that situation? So this same happened with the blacks. ये सेम चीज किसके साथ हुई? ब्लैक्स के साथ हुई। तो सिटीजनशिप राइट्स ना मिले, तो मैं आपके साथ सिटीजनशिप राइट्स के बारे में बात कर रहा था। रोहिंग्या मुस्लिम एक एग्जाम्पल है, कहां से है ये? म्यांमार से। म्यांमार में कहां से? रखीन स्टेट से हैं, सितवे। सो वहां पर एक्सेप्टेंस नहीं, वहां पर एक्सेप्टेंस नहीं। और कई बार तो आर्मी, अब वहां की आर्मी का क्या नाम है? हाँ, उनता, जे से है वैसे, किससे है? जे से। सो वो ही क्या करते हैं, परसिक्यूशन करते हैं, मतलब अत्याचार करते हैं। जो मैंने आपके साथ बात की थी ना, किसकी? आंग सांग सूकी की, वो कहां से थी? यहीं से ही तो थी। मतलब मेरे को लगता है सारी उम्र हाउस अरेस्ट में निकल गई होगी। तो वहां से निकले, बांग्लादेश आए, बांग्लादेश से निकले इंडिया आए, इंडिया से निकले कहां गए? इंडिया में ही। कभी कश्मीर जा रहे हैं, कभी कहां जा रहे हैं। स्टेटलेसनेस बहुत बुरा हाल है। डॉक्यूमेंट्रीज देखोगे तो आपको समझ आएगा। मैक्सिकन्स, मैक्सिको से मूवी देखिए ना, आजा मैक्सिको चलिए, व्हाट इज दैट? क्या है वो? वो गाना थोड़ी है। आई मीन गाना तो चलो एक अलग है, किसका? बता दो, बता दो, नहीं जज करता आपको, नहीं जज करता। मूवी भी है, वो बताया जा रहा है कि कैसे आप अपना स्टेट बदलने की कोशिश करते हो और उस फिनोमेना में आप स्टेटलेस होके रह जाते हो। और स्टेटलेसनेस एक बहुत ही बुरी चीज है, जब आपको सारी चीजें क्या कर दी जाती हैं, डिनाई कर दी जाती हैं। नेपालीज यहां आते हैं, <clears throat> राशन कार्ड बनने बहुत मुश्किल होते हैं, समझते हो? तो मल्टीपल चीजें जो आपको यहां देखने को मिलेंगी बेसिकली सिटीजनशिप में, और सिटीजनशिप में क्या चीजें इंपॉर्टेंट है वो भी हम देख लेंगे। So it has been defined as the full equal membership of a particular community. The importance of full membership of state can be appreciated if we think of a condition of thousands of people in the world who have the bad fortune to be forced to live as refugees or illegal migrants because no state is willing to grant them the membership. आप नहीं फील कर पाओगे, मैं इस बात को भी मानने के लिए तैयार हूं, बिकॉज हमारे साथ वो चीज हुई, हुई नहीं है। जैसे पैलेस्टीन में हम क्या देखें, पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज की बात करें, या फिर मिडिल ईस्ट में हम देखें, जहां पर सिविल वॉर चल जाए वहां के लोग क्या करते हैं, भागते हैं वहां से। अब आज सपोज कीजिए आपके शहर में बमबारी शुरू हो जाए तो क्या करोगे भाई, यहां रहोगे? लेटर से न्यूक्लियर बम से हमला हो जाए तो आप क्या करोगे?
निकलने की कोशिश करेंगे।
क्या करोगे? भागोगे ना? कहां भागोगे?
कहीं पे भी बट यहाँ।
पूरे देश में प्रॉब्लम होगी, आप भागोगे ना? कौन से रास्ते से जाओगे? नदी के रास्ते से जाओगे या सी रूट से जाओगे? सी रूट से जाके किसी और देश जाओगे, वहां आपको एक्सेप्ट ना किया जाए, आपकी लाइफ क्या हो जाएगी? एक बार तो आपने रिफ्यूजी क्राइसिस में देखा भी होगा, एक छोटी सी बच्ची सी शोर पे पड़ी हुई थी, मरी पड़ी। You cannot imagine the life. आज तो सब कुछ अच्छा अच्छा ना, सुबह उठते हो, इंस्टाग्राम चलाते हो, पढ़ने आते हो, जाके फिर इंस्टाग्राम चलाते हो और फिर सो जाते हो, है कि नहीं? तैयारी चल रही है, जरूरी है इंस्टाग्राम चलाना, है कि नहीं? I mean to say social media, कोई कोई कहेगा नहीं मैं इंस्टा नहीं मैं फेसबुक चला रहा हूँ, या कोई कहेगा नहीं जी X Y Z whatever. Point क्या है? स्टेटलेसनेस को फील करोगे तो स्टेटलेसनेस के बारे में समझ पाओगे, न्यूज देखोगे तो समझ पाओगे, डॉक्यूमेंट्रीज देखोगे तो क्या करोगे, समझ पाओगे। So equality of rights and status is one of the basic rights of the citizenship. Many European countries experienced such struggle, some of them violent, like the French Revolution nine, uh, 1789, जिसमें क्या था? It was a jang, it was a war of citizenship only, it was a war of rights only. और वहीं से हमें क्या देखने को मिला?
Liberty, equality,
लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, जो हमने भी अडॉप्ट किया अपने प्रियम्बल में। So in colonies of Asia and Africa, demands for equal citizenship. South Africa में black African population had to undertake a long struggle against the ruling white minority. किस लिए? इक्वल सिटीजनशिप के लिए। सो बात सारी इक्वल सिटीजनशिप की थी। However, citizenship is about more than the relationship between the state and their members. क्यों? क्योंकि it is also about the relationship between citizen and citizen. Citizenship मिल भी गई, मिलके भी सिटीजनशिप नहीं मिलती जब क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन होती है। जैसे कि इंडिया में है, जैसे कि इंडिया में शेड्यूल्ड ट्राइब्स, शेड्यूल्ड कास्ट को सेकंड क्लास सिटीजन की तरह क्या किया जाता है, ट्रीट किया जाता है। इवन विमेन को भी क्या ट्रीट किया जाता है, सेकंड जेंडर किया जाता है ट्रीट के नहीं किया जाता। माइग्रेंट्स को क्या ट्रीट किया जाता है, सेकंड क्लास सिटीजन किया जाता है कि नहीं किया जाता? क्या जितनी सर्विसेज हैं वो सभी के लिए बराबर हैं? आज पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट लिखानी हो, कोई एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन जा रहा है वो लिखा रहा है, या फिर एक माइग्रेंट जा रहा है, तो दोनों में फर्क आएगा कि नहीं? किसी को कोई आ, कार्ड बनवाने अपने कोई सोशल सिक्योरिटी स्कीम के रिगार्डिंग, कोई इन्फ्लुएंशियल जा रहा है और दूसरा जा रहा है, फर्क आएगा कि नहीं? चाहे स्टेट ने क्या किया, बराबर सिटीजनशिप राइट्स दिए, but it is also about citizen to citizenship relation, I mean citizen to citizen relation also, जिसके ऊपर हमें क्या करना है, फोकस रखना। So this would include not just the legal obligation and imposed by the state, but also moral obligation to participate and contribute to the shared life of the community.
सो मुंबई फॉर मुंबई का सुना है आपने एक्सप्रेशन? सन ऑफ सॉइल तो सुना होगा, सन ऑफ सॉइल सुना भाई? सन ऑफ सॉइल मूवमेंट सुना है आपने? मतलब बेसिकली क्या है ये?
महाराष्ट्र
आपने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के बारे में सुना? एमएनएस नहीं सुना? फिर सुना क्या आपने? महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के बारे में पढ़ के आना, ठीक है, एंड सन ऑफ सॉइल के बारे में देख के आना। बेसिकली सन ऑफ सॉइल का कॉन्सेप्ट क्या है कि जो इस धरती के बाशिंदे हैं, जो इस धरती के आई मीन इस लैंड के जो बच्चे हैं, उन्हीं को ही क्या मिलनी चाहिए, गवर्नमेंट जॉब्स मिलनी चाहिए। तो वो रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं बाकियों को, ठीक है जी।
तो पर जैसे यहाँ पर हाईलाइट किए हुए इस बुक में इंडिया के बारे में, यूएस में भी आज की डेट में भी रिजर्वेशन है, जो एबोरिजिनीज है नॉर्थ अमेरिका की, उनको जो बैरन लैंड है सेंट्रल में, नॉर्थ नॉर्दर्न अमेरिका के सेंट्रल हिस्से में, उनको वहाँ पर रिजर्वेशन में मार्जिनलाइज किया हुआ, थर्ड क्लास सिटीजन ट्रीट किया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल ये चीजें प्रेवलेंट हैं, बिल्कुल प्रेवलेंट है। इवन सो मच सो अमेरिका में अ, बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन है। अगर आप इंडियंस वहाँ जाते हो और आप एक सोचते हो एक अच्छी लाइफ जी सकते हो, तो आप एक लेवल तक वहाँ पहुँच सकते हो, उससे ऊपर वाले लेवल में आपकी एंट्री नहीं है। एंट्री का मतलब ये नहीं है कि आप मॉनेटरी वाइज पैसे नहीं कमा सकते या स्टेटस वाइज वहाँ नहीं पहुँच सकते, हो जाएगा, आपकी एक्सेप्टेंस नहीं है। क्या नहीं है? Acceptance, they won't accept you. अब अगर सपोज कीजिए कोई माइग्रेंट, कोई माइग्रेंट बहुत तरक्की कर लेता है, कोई माइग्रेंट बहुत तरक्की कर लेता है, तो क्या आपके ग्रुप का मेंबर बनता है वो? सोच के देख लीजिए, बनेगा ग्रुप का मेंबर? मेरे ख्याल से तो शायद नहीं बनाओगे, चाहे आप उससे कितने गुना ज्यादा कमजोर हो इकोनॉमिकली या सोशली, ठीक है, but you will not feel good. So वो एक्सेस ही नहीं रहती। क्यों? क्योंकि आपके पास प्रिविलेज ही एक चीज की है, आपकी एथनिसिटी की। समझ गए बात क्या नहीं समझ गए? किसको नहीं समझ आया? जल्दी बताइए।
तो,
हाँ जी,
तो पर जैसे वो यूएस वाला इंसिडेंट था रिजर्वेशन वाला, वो बुक्स में क्यों नहीं मेंशन किया जाता?
I will have to read more about this. Martin Luther King, the 1950s witnessed the emergence of civil rights movement against inequalities, important है, that existed between the black and the white population in many of the southern states of the USA. Okay, such inequalities were maintained in these states by a set of laws called segregation laws. Very important. Segregation laws America में exist करते थे, through which the black people were denied many civil and political rights. These laws created separate areas for colored and white people in various civic amenities like railways, buses, theaters.
Housing, hotels, restaurants, etc. Martin Luther King Jr. was a black leader of the movement against these laws. King gave many arguments against the prevailing laws of the segregation. First, in terms of self-worth and dignity, every human person in the world is equal regardless of one's race and color. Second, क्या बोला उन्होंने? He argued that segregation law is like a social leprosy on the body politics because it inflicts deep psychological wounds. So segregation laws क्या कर रहे थे? White और black को segregate कर रहे थे। बेसिकली इतना समझो। So the white community, instead of allowing the black people to enter some community parks as was directed by the court, decided to close them. Similarly, some baseball teams had to be disbanded as the authorities did not want to accept the black players. बहुत बाद में जाके अमेरिका को ब्लैक प्रेसिडेंट देखने को मिला, अदरवाइज कहाँ एक्सेप्टेंस थी। और ये बहुत रीसेंट बातें कर रहा हूं, ये मैं काफी साल पुरानी बातें नहीं कर रहा हूं, रीसेंट बातें कर रहा हूं। आज भी वहां पर ये देखो, एक डेरोगेटरी वर्ड यूज किया जाता है इनके लिए, क्या? नीगर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? नीगर, है जी, नीगर। एंड आज भी जैसे यहां पर यूज होते हैं ना वर्ड्स किसके खिलाफ, दलित्स के खिलाफ गंदे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है डेरोगेटरी, वैसे वहां पर भी सेम चीज। So if you think so कि वहां नहीं है तो वहां एग्जिस्ट करती, बट सोशल कॉन्शियसनेस क्या कर रही है, इवॉल्व कर रही है। देखो लेप्रोसी क्या होता है, स्किन प्रॉब्लम होती है। देखा आपने कभी लेप्रोसी में कैसे स्किन खराब होती है? जी हाँ, मतलब क्या हो जाते हैं ऐसे जिसको कोढ़ कह रहे हो, तो इट इज सोशल लेप्रोसी, मतलब आपके साइकोलॉजी के ऊपर इतना इंपैक्ट है इस चीज का। Okay, So for these reasons, King argued that the laws should be abolished. He gave a call for peaceful and non-violent resistance against the segregation law. He said that in one of his speeches, मतलब non-violence को preach कर रहे हैं अभी, we must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. तो ये भी किससे इंस्पायर्ड थे? तो यहाँ पर इमिग्रेंट वर्कर्स, माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में डिपिक्ट किया जा रहा है कि वो कितने ज्यादा जरूरी हैं हमारी लाइफ में। तो यहाँ ये दिखाने की कोशिश की जा रही है। तो देश के अंदर रहते हुए चाहे लॉ नहीं भी बोलता आपको, फिर भी, फिर भी हम क्या करते हैं, ट्रीट उनको सेकंड क्लास सिटीजन की तरह ट्रीट करते हैं, which ideally we should not be doing.
So equal rights, this is important. There is a large population of slum dwellers scattered squatters in every city in India. Although they may do necessary and useful work, often at low wages, they are often viewed as unwelcome visitors by rest of the town population. They may be blamed for straining their resources या फिर spreading the crime and the diseases. The condition in slums are often shocking. Many people may be crammed into small rooms with no private toilets. देखे कभी आपने वेड़े देखे? देखें कैसे होते हैं, कैसे होते हैं?
इसीलिए
एक कॉमन एरिया होता है, आसपास सारे रूम्स बने होते हैं, एक कॉमन बाथरूम होता है, मतलब अथाह गंद मचाया होता है, भैया मचा होता है वहाँ पर। दैट इज द कंडीशन जहाँ पर वो रहते भी हैं। कौन? कौन? माइग्रेंट्स। वो रहते भी हैं, ठीक है। क्यों रहते हैं? बाय चॉइस रह रहे हैं, क्योंकि फ्रीडम ही नहीं है किस चीज की, नेसेसिटीज की। तो फिर इन कॉन्सिक्वेंसेस की वजह से उनको क्या ट्रीट किया जाता है? Second class citizen. चलो छोटी सी बात लो, आप जा रहे हो स्कूटर पर या आप जा रहे हो कार पर, आपकी गाड़ी के साथ लेटर से किसी गाड़ी, लेटर से ये ड्राइविंग नॉर्मल कार और आपके सामने एक बहुत लग्जूरियस कार है, दोनों की टक्कर हो जाती है, आपका क्या रिएक्शन होगा? उतर के मारना शुरू कर दोगे उसको, गालियाँ दोगे, क्या करोगे? ये सोचोगे कि शायद ये मुझे कुछ ना कह दे, तो आप चीज को पैसिफाई करोगे। ऑन द अदर हैंड एक साइकिल पे माइग्रेंट जा रहा है, वो आपकी गाड़ी में नॉर्मल कार में आके टक्कर मारता है, क्या करोगे? बोलोगे ना। वो यही फर्क आ जाता है। लॉ तो नहीं कह रहा कि वो अलग तू सुपीरियर सिटीजन है, वो इंफीरियर सिटीजन है, लेकिन फिर भी ये चीज हो रही है ना। क्यों हो रही है? बिकॉज सोसाइटी में ये डिस्टिंक्शन चल रही है जिसके बारे में हम क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। So however, slum dwellers make a significant contribution to the economy through their labor. Okay. So citizenship is not merely a legal uh, concept, it is also closely related to the larger notions of the equality and the rights. This is something important. ठीक है, आप बस इतना याद रखिएगा जो मैंने आपको लाइन बताई है। Supreme Court gave an important decision regarding the rights of the slum dwellers. So यहाँ डिस्कशन हो रही है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से कुछ उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सिटीजनशिप राइट्स इंपॉर्टेंट है, सिटीजनशिप में डिस्क्रिमिनेशन कैसे की जा रही है वो इंपॉर्टेंट है, स्टेटलेसनेस क्या होती है वो इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको रोहिंग्यास का बताया, और स्टेट के अंदर इक्वल लॉस देने के बावजूद भी कैसे डिस्क्रिमिनेशन होती है वो आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। आपके लिए अपार्थाइड इंपॉर्टेंट है, आपके लिए ब्लैक व्हाइट वाला जो मैंने चीज बताई वो इंपॉर्टेंट है, आपके लिए दलित के साथ डिस्क्रिमिनेशन इंपॉर्टेंट है, आपके लिए माइग्रेंट्स के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रही है वो आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है,
स्टेटस के हिसाब।
हाँ बिल्कुल वो भी होती है। यहां तक बात समझ आई आपको?
Supreme Court gave an important decision regarding the rights of the slum dwellers in Bombay in response to public interest litigation filed by a social activist. अब इसमें क्या बोला गया था कि जो स्लम डेवलर्स हैं उनको वहाँ से बोला गया उठाने का, निकालने का। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि under article 21 right to life include the right to livelihood. तो अगर आपको उनको वहाँ से हटा के कहीं और भेज रहे हो तो वहाँ से बहुत दूरी हो जाएगी काम, काम तक आने की। तो जब तक आपके पास ऑल्टरनेट नहीं है प्रॉपर तरीके से, उनको आप डिस्प्लेस नहीं कर सकते हो। सो बेसिकली इंपॉर्टेंस दी जा रही थी उनके, अ, वर्क को, उनके काम को, उनकी लाइवलीहुड को। सिटीजनशिप के रिगार्डिंग कुछ और ज्यादा इसमें अभी तक हमें देखने को मिला नहीं है। Different groups of people may have different needs and problems and the rights of one group may conflict with the rights of the another. Equal rights for citizen need not mean that uniform policies have to be applied. ठीक है, ये भी बात हमें पता है, ये भी बात सच है। So what should be, what should become clear from this discussion is that changes in the world situation, the economy and society demands new interpretation of the meaning and rights of the citizenship. The formal laws regarding citizenship only form the starting point and the interpretation of law is constantly evolving. ठीक है जी। तो सिटीजनशिप का रिलेशन नेशन के साथ ही है। अगर नेशन होगा तो सिटीजनशिप के राइट्स मिलेंगे, आई मीन नेशन होगा तो सिटीजनशिप मिलेगी, सिटीजनशिप मिलेगी तो सिटीजनशिप राइट्स हमें देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर भी उसी के बारे में बात की गई है कि कॉन्सेप्ट ऑफ नेशन स्टेट जो है ये इवॉल्व हुआ था मॉडर्न पीरियड में, और मैंने आपको बताया था ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के साथ इवॉल्व हुआ था, जो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। सो अर्लियर असर्शन क्या थी? Sovereignty of the nation state and democratic rights of the citizen what was made by the revolutions in France, जिसके बारे में हमने बात की। Most modern states include people of different religion, language, culture, traditions. Okay, but the national identity of the democratic state is supposed to provide citizens with the political identity that can be shared by all the members of the state. So political identity, यहीं से हम शुरू हुए थे सिटीजनशिप में क्या है, it's a common political identity that we all are citizens. फिर हमने उसमें क्या देखा, चैलेंजेस जो देखने को मिलते हैं डिफरेंट सिटीजन्स, क्या देखने को मिलते हैं डिफरेंट सिटीजन्स को जो चैलेंजेस हमें देखने को मिलते हैं, उसके बारे में हमने बात की थी, जिसमें मैंने माइग्रेंट्स का इशू डिस्कस किया आपके साथ, मैंने ब्लैक्स का इशू डिस्कस किया, मैंने दलित्स का इशू डिस्कस किया आपके साथ, मैंने ट्राइबल्स का इशू भी आपके साथ क्या किया, डिस्कस किया। ठीक है, इवन ट्रांसजेंडर्स वाला बात जो आपने बोली वो भी बिल्कुल सही है। ओके, एंड रादर अच्छी है, अगर आप ऐसा लिखोगे तो और ज्यादा आपको मार्क्स ही फेच करोगे। आप जैसे जर्मनी और इसराइल की बात करोगे, वहाँ रिलीजन और एथनिक फैक्टर्स को कंसिडर किया जाता है सिटीजनशिप देने से पहले, एथनिसिटी फैक्टर को डिस्कस किया। So different ways of granting citizenship. In Germany there has been a persistent demand from Turkish workers who were at one time encouraged to come and work in Germany.
That the children who have been born and brought up in Germany should automatically be granted citizenship. But ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ना ही उनको दी गई। This is still being debated. These are only a few examples of the kind of restrictions which may be placed. So citizenship लेना बहुत मुश्किल होता है। हमेशा ऐसा बोला जाता है ना कि अब America is not receptive to the citizenship, अब वो नहीं देता, बहुत लंबा टाइम पीरियड चला जाता है सिटीजनशिप लेने में। कनाडा अपने देश को भरना चाह रहा है तो वो क्या करता है, इमिग्रेशन ओपन रखता है। ऑस्ट्रेलिया की भी यही बात थी, लेकिन एक पॉइंट के बाद एक देश की सिटीजनशिप लेना मुश्किल होता है, जैसे दुबई की या फिर सिंगापुर, वेरी डिफिकल्ट। तो वो डिफरेंट वेज के साथ सिटीजनशिप को क्या करते हैं, रिस्ट्रिक्ट करते हैं। सिटीजनशिप की जरूरत क्यों है? ह्यूमन के डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि ह्यूमन एक अच्छे देश में ही डेवलप कर सकता है, एक अच्छे स्टेट में ही डेवलप कर सकता है, और वो अच्छे स्टेट तक पहुंचना भी एक जद्दोजहद है। आप तो बाय बर्थ इंडियन हो गए ना, आपका देश बेहतर है या नहीं है ये आपको देखना है, एंड आपके पास ये अधिकार है कि आप इस देश में रहना चाहते हो या नहीं रहना चाहते हो। अगर आप मूव करना चाहते हो आप मूव कर सकते हो, बट मूव कहां करोगे? एक ऐसे देश में जो आपको एक्सेप्ट भी तो करे। पहले क्या होते थे, पॉलिटिकल असाइलम्स लिए जाते थे। क्या लिए जाते थे? Political asylums. सो अमेरिका में बहुत लोग पॉलिटिकल असाइलम्स के थ्रू गए हैं। 1984 राइट्स की बात करें, गुजरात राइट्स की बात करें, तो इन, इनका बेस बना के क्या करते गए, वो पॉलिटिकल असाइलम लेके जाते गए। एंड पॉलिटिकल असाइलम, अब इंटरनेशनल कन्वेंशन भी तो हैं जो कहती हैं कि हमें एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा किसको, रिफ्यूजीज को जो ऐसे सताए हुए होते हैं। बट यही क्या है, डिबेट चल रही है कि क्या सिटीजनशिप राइट्स उनको देने चाहिए या सिटीजनशिप राइट्स उनको नहीं देने चाहिए। ये तो हमारी साइकोलॉजी पे है ना कि उनको क्यों ये डिस्क्रिमिनेशन फेस करनी पड़ती है, because we don't accept them. ये बात भी सच है। That it. बाकी आपके लिए सिर्फ, अ, रीडिंग की बात है। So universal citizenship, global citizenship के बारे में बात है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया क्या प्रीच करता है, वर्ल्ड वन विलेज या world one family, that is all. आगे भी यही है इसके। So global citizenship, that is all guys. तो आपकी अब नेक्स्ट क्लास से दोबारा नई ncert की शुरुआत है, और वो जो नई ncert है that is your themes in
It is.
in Indian history, themes in India part 1, ठीक है। That is, that is the most important NCERT considering exam. ये तो अंडरस्टैंडिंग के लिए इंपॉर्टेंट थी और पीसीएस के पर्सपेक्टिव से ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, वो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें से लाइन टू लाइन क्या होता है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। So that is all for today's class. किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो, फिर क्लास क्लोज कर रहे हैं।